नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल भाई बहनों, देवी सज्जनों। लॉ एक एवर चेंजिंग सब्जेक्ट है और इसके अंदर बार बार लगातार अमेंडमेंट होता रहता है। कभी आपने सोचा है क्यों? Because law बनाने वाले लोग भी इंसान हैं और भगवान नहीं। सो, जब भी कोई नया लॉ बनता है, we can not foresee all the possible things that is implied by the law. बहुत सारे नए केसेस, बहुत सारे नए सर्कमस्टेंसेस और सिचुएशंस होती है जो हम लॉ बनाते वक्त इंटरप्रीट या इमेजिन नहीं कर पाते। उन सर्कमस्टेंसेस को, उन इवेंट्स को या उन लूपहोल्स को फिल करने बार-बार समय-समय पर हम लोग हर एक एक्ट को अमेंड करते रहते हैं। ये अमेंडमेंट्स लूपहोल्स को भी भरते हैं, मिसचीफ जो हो रही थी, लॉ का जो दुरुपयोग हो रहा था उसे भी रोकते हैं, और साथ ही साथ आपके और हमारे लिए थोड़ा सा हेडेक भी कर देते हैं, because and moment पे एग्जाम से जस्ट कुछ दिनों पहले बहुत सारे नए कंसेप्ट्स आपके सामने आ जाते हैं। आज इस वीडियो में इन सारे अमेंडमेंट्स के ऊपर डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं हम लोग, और आज कुछ स्पेशल चीजें आप सुन लो। आज जो फाइल्स मैं आपको दिखाऊंगा वो रहेंगे आईसीएआई के मॉड्यूल्स और आईसीएआई द्वारा दी गई आरटीपी, because मुझे पता है कि मैक्सिमम लोग इन अमेजिंग बने हुए मॉड्यूल्स और आरटीपीज में से पढ़ रहे हैं, तो उन लोगों के लिए इनको नोट डाउन करना आसान रहेगा, उनको अपने खुद मॉड्यूल में इनको नोट डाउन करना इजी रहेगा। आपको पेजेस बताए जाएंगे, थोड़ा ब्रीफ हिस्ट्री बताऊंगा, हर एक अमेंडमेंट के पीछे कहां पर आपको अपने बुक में एडिट करना है, कहां पर नया पढ़ना है और उसका क्या इंपॉर्टेंस है, इन सब चीजों के बारे में बात करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अगर आप लोग मुझे नहीं जानते तो जान लो, मेरा नाम है CA Adarsh Joshi. I am a chartered accountant by profession and a professor by passion. मैं आप लोगों को सीए फाउंडेशन में business laws and business correspondence and reporting पढ़ा चुका हूं, और आप मैं आप लोगों को इंटरमीडिएट में कॉर्पोरेट एंड अदर लॉ भी पढ़ाता हूं। आप लोगों ने ये सब चीजें मेरे बारे में जान रखी है। इतना ही नहीं दोस्तों, मैं आप लोगों को इंटर ग्रुप टू में ईआईएस भी पढ़ाता हूं। चलिए वो सब अपनी वाली तारीफ वाली बात है और सब आप लोगों को पता है, और नहीं पता है तो आप इधर उधर से पता लगा ही सकते हो। चलिए एक पॉजिटिव थॉट से स्टार्ट करते हैं आज का हमारा क्लास। दोस्तों, किसी महापुरुष ने कहा है, change is the only constant thing in this world. Everything keeps on changing and everything should change, otherwise इस स्टेगनेंट लाइफ में क्या मजा है। मैं आपको ये कहूंगा, rather than fighting a change, try adopting it. It is much easier, much convenient and much useful. आज हम वही करने वाले हैं। We are not going to fight the changes, we are going to adapt it in our syllabus. So without any further ado, let us go to where we are supposed to go. आज हम लोग देखने वाले हैं amendments mentioned in RTP, uh, issued for May 23 CA intermediate exams.
अगर अभी तक आप लोगों ने आरटीपी नहीं देखी तो आप इस वेबसाइट पे क्लिक करके आराम से उस आरटीपी को देख सकते हैं। मैंने आपके सामने आईसीएआई का वेबसाइट ओपन कर दिया है। स्टूडेंट सेक्शन में जाइए और वहां पर आप स्टूडेंट में आने के बाद बीओएस नॉलेज पोर्टल पे जाइए, विजिट करिए और वहां पर आप लोगों को एक रिवीजन टेस्ट पेपर का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ सीए इंटरमीडिएट सिलेक्ट करिए और यहाँ से कॉर्पोरेट एंड अदर लॉ की आरटीपी आप डाउनलोड कर सकते हो। ये रही मई 23 की आई हुई लेटेस्ट आरटीपी। इसको क्लिक करते ही आपके सामने आरटीपी आ जाएगी। मैं इसे ऑलरेडी क्लिक करके अपने पास सेव करके रखा हूं, तो मैं उस एप्लीकेशन में से आपको ये पढ़ाने वाला हूं। ठीक है, तो यहां से आप आरटीपी डाउनलोड कर सकते हैं। और आप लोगों को अगर मॉड्यूल्स भी डाउनलोड करने हैं तो आप यहां से अगर आप थोड़ा पहले आएंगे तो जहां से हमने आरटीपी क्लिक किया था वहीं पे आपको स्टडी मटेरियल का भी ऑप्शन है, वहां पर जाके आप स्टडी मटेरियल डाउनलोड कर सकते हैं। बहुत अच्छा ऑप्शन है बीओएस पोर्टल, इसको जरूर चेकआउट करना, आपके काम की बहुत सारी चीजें यहाँ पर मिलेगी। Now that being said, now let's come to RTP. तो दोस्तों इस तरह से आपकी आरटीपी आपके सामने आपको इशू की गई। आरटीपी बहुत जोरदार है भाई, पहली बात समझ लेना, आरटीपी बहुत जोरदार है। इसके अंदर बहुत अमेजिंग क्वेश्चन आंसर्स तो दिए ही है, उसके ऊपर भी हम लोग चर्चा कर लेंगे अगर आप लोगों को करना है तो। लेकिन बात करेंगे अमेंडमेंट की। सबसे पहले आप लोग जो मॉड्यूल्स यूज कर रहे हो वो मॉड्यूल सितंबर 2021 एडिशन है, ये आप चेक कर लेना। ये चेक करने के लिए आप अपने मॉड्यूल के जो इनिशियल पेज है उस इनिशियल पेजेस को देख सकते हैं। इस तरह से आपके पेजेस है और यहां पर आप देखेंगे तो एडिशन लिखा दिख जाएगा। और अगर ये एडिशन आपको दिख रहा है कि सितंबर 21 है तो इसका मतलब आप लेटेस्ट एडिशन से आपने अपनी पढ़ाई की है। तो ये एक बार एडिशन आप जरूर चेक कर लेना। ये सितंबर 21 का एडिशन हम लोग देखेंगे। अब आपके आरटीपी में लिखा है कि सितंबर 21 का जो एडिशन है वो एप्लीकेबल है मई 23 के एग्जाम्स के लिए, और इस स्टडी मटेरियल में सारे के सारे अमेंडमेंट्स कवर्ड है टिल थर्टीएथ अप्रैल 2021। यानी ये जो एडिशन आप पढ़ रहे हो यहाँ पे 30 अप्रैल 2021 तक के सारे अमेंडमेंट कवर्ड है। और रही बात उसके आगे के अमेंडमेंट्स, यानी कि 1 अप्रैल 2021 से 31 अक्टूबर 2022। अब आप गौर फरमाना, अगर आप लोगों ने लास्ट AMENDMENT video देखा है तो आपको लगेगा अरे सर आप पुराना पुराना क्यों पढ़ा रहे हो, ये तो हमने लास्ट टाइम में अमेंडमेंट देख लिया था। या आपको ऐसा लग रहा है क्योंकि आप आज के अमेंडमेंट नहीं देख रहे, आप यहाँ पे लास्ट सिक्स मंथ्स के देख रहे हैं क्या, बताइए जरा। या ये ला, लास्ट सिक्स मंथ्स के अमेंडमेंट है? नहीं, ये अमेंडमेंट शुरू होते हैं 1 मई 2021 से 31 अक्टूबर 2022 तक के। And therefore there is a possibility that some of the amendments will get repeated अगर आपने पुराने अमेंडमेंट वीडियोस देखे हैं तो। कोई बात नहीं, मैं ये अज्यूम कर रहा हूं कि आप लोगों ने इस मॉड्यूल से पढ़ना शुरू किया था और यहां तक मॉड्यूल पढ़ा है, इसके अलावा कोई AMENDMENT video नहीं देखी, और अगर देख भी लिए तो उतना पार्ट आप स्किप करके आगे देख सकते हैं।
और हम लोग चलते हैं, शुरू करते हैं हमारे अमेंडमेंट्स पे। तो अब 1 मई 2021 से 31 अक्टूबर 2022 तक के अमेंडमेंट अब हम पढ़ने वाले हैं। तो यही हमारा जो मॉड्यूल है, इसमें अप्रैल तक तो कवर्ड था, इसके बाद का जो है मई 2021 से 31 अक्टूबर 2022 तक का अमेंडमेंट अब हम यहाँ पे आरटीपी में पढ़ेंगे मई 23 वाले। तो ये अभी हम लोग पढ़ रहे हैं, इसका आप ख्याल रखिएगा। That being said, चलिए इसको कर देते हैं बंद, इसको कर देते हैं इग्नोर और अब चलते हैं आगे। सबसे पहला अमेंडमेंट आपका आ रहा है, बड़ा सिंपल अमेंडमेंट है, ये आपका स्मॉल कंपनी का अमेंडमेंट है जहां तक मुझे लग रहा है, हाँ 22 दिख रहा है ना। तो ये अमेंडमेंट के लिए आपको अपने प्रिलिमिनरी चैप्टर में आना पड़ेगा। प्रिलिमिनरी चैप्टर में आप देखेंगे कि रूल 2 में अमेंडमेंट हुआ है, यानी कि जो हमने सेक्शन 2 क्लॉज 85 पढ़ा था उसमें हमने देखा था कि कुछ लिमिट्स दे रखी थी पेड अप शेयर कैपिटल और टर्नओवर की। आइए पहले वो लिमिट्स देखते हैं, उसके बाद उस लिमिट्स को हम अपडेट करेंगे। तो मैं आप लोगों को सीधा सीधा डेफिनेशन सेक्शन में लेकर आने वाला हूं, डेफिनेशन नंबर 85 पे। तो ये हम आ चुके हैं डेफिनेशन नंबर 85 पे और इस डेफिनेशन में हमको पता चल रहा है, देखो यहाँ पर दिख रहा है ड्रॉ किया हुआ 2 करोड़ और 20 करोड़, ये सब कुछ आपको बदलना पड़ेगा। सबसे पहले देख लेते हैं डेफिनेशन के बारे में। स्मॉल कंपनी का डेफिनेशन दिया था और इसमें कहा गया था small company means any company other than public company having paid up share capital not exceeding 50 lakhs but which may you know और such higher amount as may prescribed which can be up to 10 crores और टर्नओवर not exceeding, again यहाँ पे वही किया 2 करोड़ और any amount not more than 100 crore. But ये जो लिमिट्स दी गई है ये पार्लियामेंट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को लिमिट दी गई है और सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या लिमिट डिसाइड की थी by rules? Sir central government ने लिमिट डिसाइड की थी 2 करोड़ और 20 करोड़ जो हम एग्जाम में देखने वाले थे। आपने बताया था कि इसको एग्जाम में देखना है। अब इसको चेंज करना है आपको इस 2 करोड़ और 20 करोड़ को, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको उसको चेंज करना है टू, ये देखो यहाँ पे लिखा है 4 करोड़ एंड 40 करोड़। जो बच्चे मेरे साथ रिसेंट क्लास में पढ़े हैं उन लोगों को मैंने क्लास में ही इस अमेंडमेंट के बारे में बता दिया था। मैं फिर से कह रहा हूं, हो सकता है आपने भी ये अमेंडमेंट को पहले देखा हो, बट मेरा काम है आरटीपी में से सारे अमेंडमेंट पढ़ाना उन बच्चों के लिए जिन्होंने कुछ भी नहीं पढ़ा, तो उनके लिए अमेंडमेंट जरूरी है। तो अगर आपको ये अमेंडमेंट के बारे में पता था तो वेल एंड गुड, अगर नहीं पता था तो अभी आप लोग ये चेंज कर लेंगे। तो यहाँ चैप्टर में आएंगे और जहां पे 2 करोड़ है वहां पे 4 करोड़ करेंगे और यहाँ पे 40 करोड़। तो यहां पर भी आप 4 और 40 कर देंगे, डबल हो चुका है, that's it, nothing else. अब जो नीचे के आप क्वेश्चन सॉल्व करेंगे इन सभी क्वेश्चंस में आप याद रखना 2 करोड़ और 20 करोड़ नहीं, 4 करोड़ और 40 करोड़ देखेंगे। अंडरस्टूड? सर इसका इंपैक्ट क्या होता है? इसका इंपैक्ट ये होता है अब ज्यादा कंपनी स्मॉल कंपनी के नाम में आने लगेगी। महंगाई बढ़ रही है, चीजें डिफिकल्ट हो रही है और हम नहीं चाहते कि स्मॉल स्मॉल जो बिजनेसेस है उनको कंपनीज एक्ट के कंप्लायंसेस का बहुत हैवी कॉस्ट पे करना पड़े।
इसलिए हमने स्मॉल कंपनी के थ्रेशोल्ड को बढ़ा दिया, जिससे कि अब ज्यादा कंपनी स्मॉल कंपनी के एम्बिट में आ गई और उसकी वजह से अब इन कंपनीज को थोड़े रिलैक्सेशंस मिलेंगे। थोड़े क्या, आप लोगों ने पूरा लॉ पढ़ा है, बहुत सारा लॉ पढ़ा है, बहुत सारे रिलैक्सेशंस इनको मिल जाते हैं। चलिए चलते हैं नेक्स्ट। अब हम जाएंगे इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी में। तो जल्दी से मैं कर लेता हूं इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी को ओपन। तो ये रहा हमारा इनकॉर्पोरेशन ऑफ कंपनी। अब आते हैं इसमें क्या चेंज हुआ है। इसमें हमने चेंज किया है सेक्शन 16 के अंदर। चलो भाई सेक्शन 16 मैं आपको बताता हूं कि इनको ये कैसे पढ़े, मतलब कभी भी कोई अमेंडमेंट आता है तो उसको कैसे पढ़े। आप लोग सेक्शन बाय सेक्शन इसमें जा सकते हो। मैं इसमें चला जाता हूं सेक्शन नंबर 16 इनकॉर्पोरेशन में, कहां पर है, ऊपर चलो ऊपर चलो, ऐसे ही करने का क्या होता है इससे ना, ये फटाफट फटाफट चीजें आपको समझ में आती है। और अच्छा, अमेंडमेंट अगर आप देख रहे हो, बहुत अच्छी चीज इंस्टीट्यूट ने ये भी की है कि अमेंडमेंट के नीचे ना उन्होंने पेज नंबर भी लिखा है, जैसे यहाँ पे लिखा है 2.39। अब आपको भटकने की जरूरत नहीं, आप यहाँ पे जाइए 2.39 पेज नंबर पे, ठीक है, ये रहा 2.39, ये देखो। अब यहाँ आपको सेक्शन 16 मिल गया, तो और भी आसान हो जाता है चीजों को ढूंढना, ठीक है। चलो सेक्शन 16 मिल गया। अब पहले देखते हैं कि इसमें कहां पर अमेंडमेंट है ये। तो यहां पर अमेंडमेंट आई है जहां पर लिखा है ना on an application by the registrar, और आप लोग देख रहे हो कि 2.39 पे सारे के सारी चीजें लिखी थी, ये बॉक्स दिया हुआ है, देखो दिख रहा है ये लाइबिलिटी वाला बॉक्स है ना, ऑन एन एप्लीकेशन से, यहां से ये देखो यहां से ऑन एन एप्लीकेशन लिखा है, ठीक है। एंड फॉर पॉइंट नंबर 2 यहां पर उन्होंने चेंजेस करवाए, ठीक है। अब हम इसकी जगह पे क्या पढ़ना है ये भी देख लेते हैं। इसके जगह पे आपको क्या पढ़ना है, इसके जगह पे पढ़ना है ये नया। In subsection 1 in clause B for the word period of 6 months the period of 3 months shall be substituted. Okay, चलो सबसे पहले तो हम लोग 6 मंथ्स को 3 मंथ्स कर लेते हैं, ठीक है। क्लॉज कौन सा बोला था उन्होंने, subsection 1 clause B, subsection 1 clause B में हम लोगों को चेंजेस करने हैं। On an application by the registered proprietor of a trademark that the name is identical with or too nearly resembling to the registered trademark. तो ये केस तरह समझ लो, से फॉर एग्जाम्पल आपने कंपनी इनकॉर्पोरेट कर ली और गलती से आपकी कंपनी किसी और के ट्रेडमार्क से बहुत ज्यादा मैच हो गई या किसी और के रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क या नाम से मैच हो जाती है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको बोलती है कि भाई अपना नाम चेंज कर लो, और सेंट्रल गवर्नमेंट आपको ये बोलती है कि विद इन 6 मंथ्स अपना नाम चेंज कर लो। अब ये जो विद इन 6 मंथ्स वाला पीरियड यहां पे लिखा हुआ था ना, ये within a period of 6 months, इसको आपको कर देना है within a period of 3 months, यानी कि अब आपको और भी कम वक्त मिलेगा पहले के कंपैरिजन। तो ये जो 6 लिखा है, बस यहाँ पे 6 की जगह 3 मंथ्स करना है आपको।
और यहाँ पे ए करके गोला मार देना, यानी आपको समझेगा कि अमेंडमेंट है। अमेंडमेंट है तो आरटीपी में आया होगा, आप आरटीपी से इसको कंफर्म कर सकते हैं। तो ये सिक्स मंथ्स जो यहाँ पे लिखा है उसको थ्री मंथ्स करो। इतना ही नहीं, और एक चेंज है। क्या चेंज है? यहाँ पे लिखा है कि for sub section three following sub section shall be substituted, यानी कि ये पूरा का पूरा जो पॉइंट नंबर थ्री आपको यहाँ पे दिख रहा है ना, ये पूरा का पूरा पॉइंट नंबर थ्री चला जाएगा और इसके जगह एक नया सब्स्टिट्यूशन आएगा, एक न्यू आपको पैरा लिखना है। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं आप एक पेज पे लिख के इसको यहाँ पे रख दो ताकि आपको दो अलग बुक्स देखना ना पड़े, आरटीपी में से बार बार अमेंडमेंट पढ़ना ना पड़े। तो एक पेज लो और उस पेज के ऊपर आरटीपी में से जो ये पूरा का पूरा सबसेक्शन दिख रहा है ये आप लिख सकते हो। अब पहले क्या था कि पहले सेंट्रल गवर्नमेंट ने आपको बोल दिया, सिर्फ एग्जांपल आप रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क वाले ओनर हो और आपने तीन साल के अंदर गवर्नमेंट को बोल दिया कि सर ये मेरा नाम से इनकॉर्पोरेट हुआ है, इसको चेंज कराओ। सेंट्रल गवर्नमेंट ने उसको बोल दिया भाई अपना नाम चेंज कर। तो पहले उसके पास छह महीने का वक्त था, अब उसके पास वक्त कम करके तीन महीने का वक्त दे दिया। हमने उसको बोला तीन महीने के अंदर चेंज कर। And this is in alignment with LLP act. आपको पता है, अगर याद होगा आपने फाउंडेशन में एलएलपी एक्ट पढ़ा है, उसमें भी तीन मंथ का ऑप्शन आ गया था। तो अब यहां पर भी कंपनीज एक्ट में उन्होंने सिक्स मंथ्स को कम करके तीन मंथ कर दिया। अब दूसरी बात, अगर आपने तीन महीने में ये नहीं किया तो, तो पहले फाइनेंशियल पेनल्टी थी, तो लोग क्या करते थे, अरे पैसा चाहिए ना तेरे को, चल ले कितना होना हजार रुपए, ये ले चल हजार रुपए ले, ये ले चल पांच हजार रुपए ले, मुंह पे पैसा फेंक के मारते थे यार। गवर्नमेंट की इज्जत ही नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट की इज्जत नहीं है। सेंट्रल गवर्नमेंट का आता माजी सटकली हो गया। उन्होंने कहा बहुत हो गई तुम्हारी बात, अब अगर तीन महीने में आप बदलते हो तो ठीक है, वरना हम बदल देंगे और हम आपके नाम, कंपनी का नाम कुछ भी रख देंगे। For example Chunnu Munnu private limited, जो उखाड़ना है उखाड़ लेना। मैंने आपको ईमानदारी से प्यार से क्या बोला कि आपका जो कंपनी का नाम है वो किसी और के ट्रेडमार्क से मैच हो रहा है। अब मैंने एक बार बोला, दो बार, आपको तीन महीने का मौका दिया, आप अगर उसमें भी कुछ नहीं कर रहे और सेंट्रल गवर्नमेंट को आप अगर इग्नोर करे जा रहे हो, if a company is in default in complying with any direction given under subsection one, अब, अब सेंट्रल गवर्नमेंट की खसक गई। सेंट्रल गवर्नमेंट कहती है that central government shall allot a new name to the company in such manner as may be prescribed and registrar shall enter the new name in the register of companies in place of old name and issue a fresh certificate of incorporation with the new name. मैं आपका नाम कुछ भी रख दूंगा जो मुझे रखना है, चुन्नू मुन्नू प्राइवेट लिमिटेड रख दूंगा और वो नाम आपका रजिस्टर हो जाएगा। आरओसी आपको उसके लिए क्या दे देगा पता है? सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन भी दे देगा। अब बैठो बेटा, रोते बैठो, अब अब कुछ नहीं, अब पछताए क्या होगा जब चिड़िया चुग गई खेत। अब आपको क्या करना पड़ेगा पता है? अब आपको वही नाम आगे जाकर यूज करना पड़ेगा। और अगर आप उस नाम से सेटिस्फाइड नहीं है तो कोई बात नहीं, आप सब्सिक्वेंटली अपना नाम चेंज कर सकते हो in accordance with the provision of section thirteen, that is change of name of a company. तो अगर आप हमारे दिए हुए नाम से खुश नहीं है तो आप अपना नाम स्वयं स्वीकार कर सकते हैं, स्वयं एक्सेप्ट कर सकते हैं by filing you know forms under section 13 for changing your name. तो, तो जो नाम चाहिए वो कर लो। ये जो सेक्शन है ये 1 सितंबर 2021 से एनफोर्स में आ गया है। तो आप ये पूरा का पूरा सेक्शन मैं रिकमेंड करूंगा कि आप अपने बुक में लिखकर यहां पर पेस्ट कर देंगे, इसको आप काट देंगे पूरी तरह से। अब ये पेनल्टी आपको एप्लीकेबल नहीं है। ये पूरा पैरा काटना नहीं है, इस पूरे पैरा में सिर्फ और सिर्फ 6 मंथ्स की जगह 3 मंथ्स करना है, बाकी चीजें एज it is रहेगी। क्या ये अंडरस्टूड है? आपको ये पूरा काट देना है। अब मैं आपसे फाइनेंशियल पेनल्टी नहीं लूंगा, अब मैं थोड़ा मैटर सीरियस कर दूंगा। आइए देखते हैं अगले अमेंडमेंट को। अगला अमेंडमेंट आ रहा है prospectus and allotment of security से। तो चलिए इस बार बहुत कम अमेंडमेंट्स है, प्रोस्पेक्टस को कर लेते हैं ओपन और चलते हैं देखते हैं कहां पे है अमेंडमेंट। तो अमेंडमेंट आया है सबसे पहले पेज नंबर 3.39 पे। पेज नंबर 3.39 को ओपन कर लेते हैं और जानते हैं कि वो हमसे क्या चाहता है। बड़ा आसान है ना अमेंडमेंट करना, इंस्टीट्यूट ने सारी चीजें आपको दे रखी है, बड़ी आसानी से आप उसको चेकआउट कर सकते हैं। बहुत एंड में अमेंडमेंट आया है, पेनल्टी रिलेटेड होगा जरूर, देखते हैं। 3.39 आ गया है, एक बार ही देख लेते हैं कि हम लोग क्या पढ़ रहे हैं, फिर उसके बाद हमें समझ में आएगा। हम लोग यहां पर देख रहे हैं प्राइवेट प्लेसमेंट को, ठीक है, हम प्राइवेट प्लेसमेंट को यहाँ पे देख रहे हैं। तो प्राइवेट प्लेसमेंट का हम लोग पढ़ रहे हैं इस टॉपिक में, इस अमेंडमेंट को, ये अमेंडमेंट हमारी प्राइवेट प्लेसमेंट में, ठीक है। अब जरा ध्यान से देखते हैं, प्राइवेट प्लेसमेंट के अंदर हम लोगों ने बहुत सारे पॉइंट्स पढ़े, ठीक है, applicability, non applicability, manner of issuing, meaning क्या है, क्यूआईबीज कौन होते हैं, डीम पब्लिक ऑफर कब माना जाएगा, special requirement, special resolution requirement, ये आपको अगर याद होगा तो हमने इसके रूल्स आपको बताए थे कि कब स्पेशल रिजोल्यूशन आपको करना पड़ेगा, याद है। अब इसके अंदर ना हम लोगों ने इस ये जो सेक्शन है, ये पहले एक बार थोड़ा रूल 14 को समझ लेते हैं। क्यों नहीं, वैसे इस अमेंडमेंट को समझने के लिए आपको बहुत ज्यादा इस रूल को समझना जरूरी नहीं, लेकिन मैं एक बार इसलिए याद दिला रहा हूं कि आपको कंटेक्स्ट समझा, अदरवाइज ना वो कंटेक्स्ट समझेगा नहीं आपको। पहले समझते हैं रूल 14 क्या था। यहां पर रिक्वायरमेंट फॉर स्पेशल रिजोल्यूशन था। मैं थोड़ा डिटेल पढ़ाता हूं आप लोगों को बचपन से पता है, इसलिए मैं कोई भी काम नाम या फॉर्मेलिटी के लिए नहीं कर सकता। रूल 14 सब रूल 1, पास रूल्स की बात कर रहा हूं मैं, प्रोस्पेक्टस और अलॉटमेंट ऑफ सिक्योरिटीज रूल्स, ये बताते हैं that for the purpose of subsection 2 and subsection 3 of section 42, ठीक है, a company shall not make an offer or invitation to subscribe to securities through private placement unless, unless the proposal has been previously approved by the shareholders of the company. सीधी सी बात है, प्राइवेट प्लेसमेंट आप बिना शेयरहोल्डर्स के परमिशन के नहीं कर सकते। वो बोलेंगे हम क्या पागल बैठे हैं क्या, कि आप प्राइवेटली कुछ लोगों को आप शेयर्स दे दोगे और उनकी शेयर होल्डिंग बढ़ा दोगे, हमारी कम कर दोगे, हम कोई पागल तो नहीं है।
तो भाई पहले हमारी परमिशन लो, और हमारी ऐसी वैसी परमिशन नहीं चलेगी, आपको हमसे स्पेशल रिजोल्यूशन पास करवाना होगा, because normal majority ना तो ये कुछ ही गिने चुने लोग भी ला सकते हैं। स्पेशल रिजोल्यूशन पास करवाने के लिए मेजोरिटी बहुत बड़ी लानी पड़ती है, स्पेशल मेजोरिटी लानी पड़ती है, जहां पर चीजें थोड़ी डिफिकल्ट हो जाती है। तो आप हमसे पहले स्पेशल रिजोल्यूशन पास करवाओ और उसके बाद एक एक ऑफर और इन्विटेशन आप पास करो। अब ये बात मुझे समझ में आ गई कि चलो एसआर पास करना होगा, उसके बाद ही आप, अ, प्राइवेट प्लेसमेंट का ऑफर या इन्विटेशन दे सकते हो। अब क्या, अब उसके नीचे ना एक्सप्लेनेटरी, अब स्पेशल रिजोल्यूशन जाएगा तो उसको एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट जाएगा, स्टेटमेंट जाएगा तो उसमें आपको बताना पड़ेगा कि बोर्ड रिजोल्यूशन कब पास हुआ, कौन से काइंड ऑफ सिक्योरिटीज को आप ऑफर कर रहे हो, क्या प्राइस पे आप सिक्योरिटी को ऑफर कर रहे हो, आ, क्या जस्टिफिकेशन है, आप क्यों प्राइवेट प्लेसमेंट करना चाहते हो, ये जो प्राइस आपने निकाला है इस प्राइस का क्या, अ, वैल्यूएशन, किसने किया वैल्यूएशन है और प्रीमियम कितना ले रहे हो आप उसमें, वैल्यूअर कौन है ये भी बताओ, घर का वैल्यूअर तो नहीं है कोई, मुझे एक, एक बोलते हैं ना पार्शियल वैल्यूअर नहीं चाहिए, इम्पार्शियल वैल्यूअर चाहिए, तो उसके डिटेल्स बताओ। आप बताओ ये प्राइवेट प्लेसमेंट करके आप कितना पैसा इकट्ठा करना चाह रहे हो, और भी मटेरियल डिटेल्स आपको यहाँ पर एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट में देने हैं। और ये एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट नोटिस के साथ अटैच होकर जाएगा और उस नोटिस के हिसाब से मीटिंग कंडक्ट की जाएगी और मीटिंग के अंदर अगर स्पेशल रिजोल्यूशन पास हुआ तब जाके आप प्राइवेट प्लेसमेंट ऑफर या इन्विटेशन दे पाएंगे। अब इसके नीचे इसी रूल के कई सारे प्रोविजो थे, आपने देखा प्रोविजो 1, प्रोविजो 2, प्रोविजो 3। अब इसमें फोर्थ प्रोविजो ऐड हो गया। पहले मैं आपको प्रोविजोस बताता हूं और उसके बाद मैं आपको उसके, अ, रूल्स बताऊंगा। तो अभी आपने एक्सप्लेनेटरी स्टेटमेंट देख लिया, अब आपको मैं प्रोविजो बताता हूं। According to second proviso to rule 14 sub rule 1, this sub rule 1 shall not apply in case of offer or invitation for non-convertible debentures. अरे अब आपको याद आ रहा होगा कि हाँ नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर्स को ये एप्लीकेबल नहीं था, और वो भी स्पेशली तब when the amount that you are proposing to raise through private placement does not exceed amount mentioned in 181C या 179 3C। अब जो बच्चों ने मुझसे पढ़ा है उन लोगों को ये चीज पता होगी कि 181C और 179 3C क्या है। 179 3C है power of board of directors and section 180 है restriction on power of board. तो सेक्शन 179 में हम बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स को पावर देते हैं, 180 में छीन लेते हैं। हमने 179 3C में पावर दी थी कि आप मैक्सिमम इतना इन्वेस्ट, अ, लोन रेज कर सकते हो, और हमने 181C में इस लिमिट के ऊपर उनको मना कर दिया। 179 3C में हमने कहा कि अगर आपको लोन लेना है तो लो, और 181C में हमने कहा कि लेकिन आपका लोन अमाउंट ये अमाउंट के ऊपर नहीं जाना चाहिए।
उसमें paid up share capital, free reserve plus securities premium account, तो सब बहुत सारी चीजें आपको पता है, मैंने आपको बताया मेन क्लास के अंदर। I will not go in that detail, उसके लिए आपको मेन क्लास देखनी पड़ेगी, ये यहाँ पर मैं नहीं बता सकता। लेकिन 181 सी के लिमिट के अंदर अगर आप नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर इशू करके पैसा रेस करने की कोशिश कर रहे हो, आपको स्पेशल रिजोल्यूशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। अब आप कहेंगे sir why only non convertible debentures, अगर लोन की प्रॉब्लम है तो आप कन्वर्टेबल डिबेंचर्स इशू कर सकते हो ना, लोन की बात है ना, तो सिर्फ नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर बोलने का अर्थ क्या है बेटा? Because non convertible debentures भविष्य में जाकर भी कभी शेयर्स में कन्वर्ट नहीं होंगे, एंड देयरफॉर हम नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर बिना रिजोल्यूशन पास करे आपसे पास अलाउ कर रहे हैं प्राइवेट प्लेसमेंट करवाना। अगर यहाँ पे कन्वर्टेबल डिबेंचर होता तो इररिस्पेक्टिव ऑफ the amount आपको स्पेशल रिजोल्यूशन पास करना पड़ता, because convertible debentures आज नहीं तो कल शेयर्स में कन्वर्ट होंगे, और शेयर्स में कन्वर्ट होंगे तो कुछ वो जो प्राइवेट लोग हैं उनकी शेयर होल्डिंग बढ़ेगी। हम, हम आपको बिना हमारे परमिशन के डायरेक्टली और इनडायरेक्टली किसी भी इन, इंसान की शेयर होल्डिंग बढ़ाने का मौका नहीं देंगे, एंड इसीलिए यहाँ पे नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर लिखा है, कन्वर्टेबल नहीं। आते हैं आगे, थर्ड प्रोविजो क्या बोलता है? In case an offer or invitation of, uh, non-convertible debenture where the proposed amount to be raised through such offer or invitation exceeds the amount given in 181C. अगर आपको जो लोन लेना है फ्रॉम नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर वो 181C से अगर ज्यादा आ रहा है तो अब तो आपको ये, अ, सेकंड प्रोविजो का एग्जम्पशन नहीं मिलेगा। तो थर्ड प्रोविजो क्या बोलता है, इस केस में आप क्या कर सकते हो, it will be sufficient if the company passes a previous SR only once in a year for all the offers or invitations for such debentures during the year. अब आप क्या करो, अब आपको अगर बार-बार ये प्राइवेट प्लेसमेंट करवाना है तो बार-बार एसआर तो नहीं बुला सकते। क्यों? क्योंकि मीटिंग बुलाना कोई मजाक की बात, बच्चों की बात नहीं है। आपने मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ा है, मीटिंग बुलाना कोई मजाक नहीं है। अब आप क्या करो, एक ही मीटिंग बुलाओ, एक ही एसआर पास करो और वो एक ब्लैंकेट एसआर पास कर दो जो पूरे साल चलेगा। उसमें पूरा अमाउंट मेंशन कर दो कि भाई इस अमाउंट तक आप यहाँ पर प्राइवेट प्लेसमेंट कर सकते हो नॉन कन्वर्टेबल डिबेंचर का। बार बार एसआर पास करवाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ एक बार पास करवा दो और उसमें सारे इन्विटेशंस के बारे में लिख दो, तो आपका ब्लैंकेट रिजोल्यूशन हो गया। फोर्थ प्रोविजो क्या कहता है, in case of offer और invitation to offer securities to QIBs, अगर आप क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशनल बायर्स को दे रहे वाले हो, then it shall be sufficient if the company passes a previous special resolution only once in a year. QIBs को प्राइवेट प्लेसमेंट अगर आपको करना है वहाँ पर भी आप ब्लैंकेट रिजोल्यूशन पास करके उनको दे सकते हो। लेकिन इसके बाद है अमेंडमेंट। अब यहाँ पर आप लिखेंगे ए और एक पेपर उठाएँगे और उस पेपर पे आप लोग लिखेंगे अमेंडमेंट नंबर ए। अमेंडमेंट कहती है in rule 14 in sub rule 1 after the fourth proviso, हाँ हम अभी हमने फोर्थ प्रोविजो पढ़ा, अब following proviso will be inserted. अब आपको यहाँ पर लिखना है, यहाँ पर as per the fifth proviso to rule 14(1, लिखो लिखो बुक में लिखो, as per the fifth proviso to rule 14 sub rule 1, लिखो लिखो कॉमा, अब आप यहां पे स्टार्ट करेंगे ये नो ऑफर, यहां, यहां से प्रोवाइडेड ऑल्सो that मत लिखना, no offer और invitation of any securities under this rule shall be made to a body corporate incorporated or a national of a country which shares a land border with India. अब ये सिंपल गूगल सर्च भी आपको बता देगा what are the countries which shares land border with India. आप, आप अगर ऐसा करेंगे ना, country that share land border with India, मैं आपको जानबूझ के बता रहा हूं, मतलब कैसे इतनी आसानी से आप लोग चीजें देख सकते हो। सो आप देखेंगे, आप बहुत सारी कंडीशन आपको मिलेगी, जैसे बांग्लादेश, पाकिस्तान है ना, म्यांमार, यहां पर आपको दिख रहा है। और आप ऐसे कई और बहुत सारे you know देखेंगे तो आपको बहुत सारी जगह पे ऐसे वेबसाइट्स पे इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। ठीक है, आप सिंपल मैप देखकर भी आपको समझ में आ सकता है। तो आप अगर लैंड बॉर्डर कंट्रीज देखेंगे तो बांग्लादेश है, भूटान है, चाइना है, म्यांमार है, नेपाल है और पाकिस्तान है। अगर इन कंट्रीज के, ध्यान से सुनना, अगर इन कंट्रीज के किसी इंडिविजुअल या इन कंट्रीज में रजिस्टर्ड किसी कंपनी को या, अ, कॉर्पोरेट को, बॉडी कॉर्पोरेट को अगर आप प्राइवेट प्लेसमेंट करने की कोशिश करेंगे तो आपको हम मना कर देंगे। हम कह रहे हैं कि you can't do it until and unless, ध्यान से सुनना, हम आपको करने नहीं देंगे until and unless such body corporate और national as the case may be have obtained government approval under Foreign Exchange Management Non-Debt Instrument Rules 2019 and attach the same with the private placement offer cum application letter. आपको उनसे पूछना पड़ेगा कि भैया आपने अपनी अप्रूवल लिया है फेमा रूल्स के अंदर या नहीं, और अगर लिया है तो अप्रूवल जो मिला है वो अटैच करो, तब हम आपका offer cum application letter accept करेंगे और आपको प्राइवेट प्लेसमेंट करेंगे, वरना हम नहीं करेंगे। ये नया अमेंडमेंट है, आपके बुक में इसको आपको लिखना है। मैंने आपको बताया कैसे लिखना है, आपको यहां पर लिखना है, अ, यहां पर लिखना है as per the fifth proviso to rule 14 sub rule 1, और आगे आपको सीधा नो से स्टार्ट करना है। No offer or invitation of any securities under this rule shall be made to body corporate incorporated in or a national of a country which shares a land border with India. अगर आप चाहते हो तो यहां पर आप ब्रैकेट में कंट्रीज भी लिख सकते हो। आपके पास है बांग्लादेश, ठीक है। और बांग्लादेश के अलावा आपके पास है भूटान, चाइना, म्यांमार, लिख लो ना, भूटान, चाइना, क्या है ना, देखो मैं आपको बताता हूँ, म्यांमार, मैं आपको बताता हूँ, अगर उन्होंने डायरेक्ट बोल दिया तो person from Nepal applied for private placement, आप क्या करोगे? आप क्या करोगे बताओ ना। अगर आपको डायरेक्ट बोल दिया a person from Pakistan want to apply for private placement, आपको एक बार का लग भी जाएगा पाकिस्तान से दुश्मनी है। लेकिन अगर मैं आपको भूटान या नेपाल बोलूँगा आपको लगेगा अरे तो अपने ही है, दो दो इनको बिंदास दो। लेकिन आप नहीं समझे, इन लोगों से अभी आपको पहले पूछना पड़ेगा कि क्या आपने फेमा रूल्स के हिसाब से अप्रूवल लिया है या नहीं, और अगर अप्रूवल लिया है तो वो अटैच करके भेजो, तब हम आपको प्राइवेट प्लेसमेंट करेंगे, वरना हम आपको प्राइवेट प्लेसमेंट नहीं करेंगे। I hope आपको ये चीज समझ में आई हो, और समझ में आ गई हो तो ठोक देना ताली, क्योंकि अब मैं चल रहा हूं आगे और अब चलेंगे acceptance of deposits by company. Sir आप इतना ज्यादा एक्स्ट्रा का क्यों पढ़ाते हो अमेंडमेंट के साथ? Because amendment के समझने के लिए ना पहले अमेंडमेंट, जैसे क्या होता है ना, जैसे आप एक डॉक्टर के पास जाते हो और डॉक्टर को बोलते हो सर ये लग गया, या यहाँ पर देखो कुछ हो गया है मेरे हाथ में, वो डॉक्टर डायरेक्टली उस पर अलग अलग दवाइयां लगाना शुरू नहीं करता। पहले डॉक्टर आपसे पूछता है क्या हुआ है, आपको चोट लगी है, अपने आप आया है, कब से आया है, दर्द हो रहा है क्या, पस हो रहा है क्या, चेक करेगा, वो टच करके देखेगा, वो माइक्रोस्कोप से देखेगा, वो पचास चीजें टेस्ट करवाएगा, फिर आइडेंटिफाई करेगा दिक्कत क्या, और फिर वो अप्लाई करेगा मेडिसिन। अमेंडमेंट को भी ना हमेशा इस तरह देखो कि डायरेक्ट अमेंडमेंट मत पढ़ो, अमेंडमेंट के पहले क्या था वो समझो, क्या दिक्कत आ रही थी वो समझो, और उसके बाद अमेंडमेंट क्या है समझो। आप अमेंडमेंट जिंदगी में आपको लर्न करना नहीं पड़ेगा, आपको समझ में आने लग जाएगा। जैसे अब बात करते हैं, यहां पर भी रूल सिक्सटीन में अमेंडमेंट है एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट। मैं उसको जरा आपके सामने पहले ले आता हूं। ये रहा डिपॉजिट, अब वो ओपन होगा क्या हो गया, चलो एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट देखते हैं। आपको बहुत अच्छी चीज एक दी गई है कि यहां पर डायरेक्टली पेज नंबर बता दिया है। ओल्ड लॉ जो बुक है उसमें point number twenty on page number five point sixteen and point number nineteen on page number five point twenty four यहां पर बोला गया है। लेकिन पहले एक एक करके करते हैं, पहले फाइव पॉइंट सिक्सटीन हम लोग ओपन कर लेते हैं। फाइव पॉइंट सिक्सटीन, हम्म, हम्म, हाँ, और अब यहां पे देखते हैं क्या मांग रहा है। यहां पे बोला है in rule sixteen after the word auditor of the company, rule sixteen, rule sixteen यहां पे दिया है क्या, रूल सिक्सटीन, रूल सिक्सटीन है पॉइंट नंबर फिफ्टीन पे, ये वाला पॉइंट नंबर ट्वेंटी, ठीक है बराबर, उसने पॉइंट नंबर ट्वेंटी बोला ही था। बोलता है after the word chartered accountant यहाँ पे क्या बोला है उसने, after the word auditor of the company add the words following. तो अब पहले हम ढूंढेंगे ऑडिटर ऑफ द कंपनी, ठीक है। तो यहाँ पर a duly audited return of deposits in DPT 3 shall be filed with the registrar of the company along with the requisite fees on or before 30th June of the year. ये हमें पता था। And it is clarified by way of explanation that DPT 3 shall be used to include particulars of deposits of particular transaction not considered deposit by or both by every company. यहाँ पर तो ऑडिटर कुछ गड़बड़ हो गया मेरे से देखने में। रूल 16 का पॉइंट नंबर 15 लिखा है, हम्म, इनके भी गड़बड़ हो गई क्या? Point 20 of 5.16, the words are to be inserted in point 20 on page 5.16 and point 19 on 5.24. A duly audited return of D-, DPT 3, ठीक है, shall be filed with the registrar along with the requisite fee on or before 30th June. Okay, तो after the words auditor of the company, अब यहाँ पर ना ऑडिटर ऑफ द कंपनी हमें दिया ही नहीं है। ओके, तो मेरे को लगता है आपको हमको उसको मेन रूल पढ़ना पड़ेगा। उन्होंने मेन रूल को ट्रांसफर करते वक्त ये गड़बड़ की है। तो अब देखो ऐसा सिचुएशन आता है अमेंडमेंट पढ़ते वक्त, जब आप सेल्फ अमेंडमेंट पढ़ते हो, आप अब देख रहे हो कि पॉइंट नंबर 2 में ऑडिटर ऑफ द कंपनी ये है ही नहीं। आपको समझ में आ गया कि यहाँ पर आप लिखा है ड्यूली ऑडिटेड रिटर्न, है ना। इसके साथ ही आपको एक और चीज ऐड करना है, यहाँ पे लिखा है, समझ में आ रहा है वैसे कि ये ऐड करना है क्या, डिक्लेरेशन, रिटर्न के साथ साथ डिक्लेरेशन ऐड करना है टू द इफेक्ट दैट, है ना, shall be, uh, declaration to that effect shall be submitted by the auditor in form DPT 3। ये बस इतना ही ऐड करना है आपको, डिक्लेरेशन ऐड करना है। लेकिन अपने को ये ऑडिटर वर्ड नहीं दिख रहा, अब क्या करें? अब आपको मैं एक प्रोसेस समझाता हूँ, थोड़ा लेंदी जाएगा, थोड़ा आपको लगेगा सर आप एक्स्ट्रा नॉलेज दे रहे हो, बट वो मेरी आदत है, तो तुम अभी से डिसाइड कर लो। आपको जाना है M C A dot G O V dot in पे। लॉ पढ़ने का तरीका अगर आप पूछोगे तो यही है, बाकी तुमको पसंद आए ना आए, तुमको नहीं पसंद आ रहा है you can anyway skip, थोड़ा सा स्किप कर दो, आगे चले जाओ, कोई दिक्कत नहीं है मुझे। या आप वैसे भी फास्ट देख रहे होगे तो मुझे नहीं लगता आपको इतनी दिक्कत होनी चाहिए। अब आप ई बुक्स पे जाओ, रूल्स पे जाओ। अब आप देखो यहाँ पे कंपनीज एक्ट के रूल्स देखने हैं आपको। अब चैप्टर बाय चैप्टर रूल्स है, अभी हम लोग डिपॉजिट्स में राइट, तो आप यहाँ पे डिपॉजिट सिलेक्ट करेंगे। अब आप देख रहे हो आपका अमेंडमेंट कौन से जगह पर है, आपका अमेंडमेंट रूल 16 में है, तो यहाँ पे ओपन करके आपको पहले एक्सेप्टेंस ऑफ डिपॉजिट आ जाए। हाँ, अब आपको रूल 16 पे जाना है। ये एक्ट क्यों है, रूल्स में जाना है बोला ना मैंने। अबे एक्ट क्यों डिसाइड कर रहा है भाई, ये रूल्स में जाना।
अरे ये वेबसाइट ना कभी-कभी पागल हो जाती है यार, मैं कुछ भी नहीं कर सकता। एक काम करते हैं, कंपनीज एक्ट डिपॉजिट्स गो, हाँ ये आया रूल्स, ऐसे ही करना पड़ता है। अब रूल क्या था, रूल 16 ना, हाँ ये है return of deposit to be filed with registrar. अब ये वो रूल है जो आपके बुक में है, यहाँ पे आपको वो अमेंडमेंट दिख जाएगा, आपको यहाँ पे क्लियरली समझेगा कहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो ये सेम आपकी बुक में आपको नजर आएगा, देखो ठीक है, every company to which this rules apply shall on or before 38th day of June of every year file with the registrar a return DP3 along with the fees as provided by the company and furnish the information contained therein as on 31st day of March of that year duly audited. अब देखो यहां पर क्या किया इंस्टीट्यूट ने, इंस्टीट्यूट ने यहां पे लिखते वक्त उल्टा लिख दिया, ये देखो, ठीक है। अब ये ड्यूली ऑडिटेड पहले लिखने की वजह से वो बाय the auditor वो उनका वर्ड आया नहीं, और उसकी वजह से हम कंफ्यूज हो गए कि अब इसको क्या करें, अब इसको कहां ऐड करें। तो इसको आपको यहां पर ऐड करना है, ठीक है, ये यहां पर ऐड करना है कि duly, duly audited by the auditor of the company. अब उन्होंने यही कंटिन्यू कर दिया अमेंडमेंट, और उन्होंने ये नहीं सोचा कि हमने तो अलग लिखा हुआ है, हमने तो उसको अपने म-, शब्दों में लिखा है, ये इंस्टीट्यूट भूल गए। तो आपको यहाँ पर and declaration to that effect shall be submitted by an auditor in DPT 3, बस इतना एक वर्ड ऐड करना है, ठीक है। तो आप चाहे तो यहां पर चेंजेस कर सकते हैं, यहां पर जो यहां पे लिखा है ना a duly audited return to be deposited, यहां पे जो लिखा है उसको आप चेंज कर सकते हो, ठीक है। उन्होंने क्या किया समझे कि आप क्या हुआ, इंस्टीट्यूट ने बेयर रूल लिया और बेयर रूल का चेंज the voice किया। अब वो चेंज the voice के चक्कर में वो जो वर्ड था by the auditor of the company वो चला गया, और वो बाय the auditor चला गया, तो अब ये अमेंडमेंट कहाँ डाले ये नहीं समझ में आ रहा है। तो अब आप क्या करो, अगर इसको आपको एज it is रखना है तो आपको यहाँ पे क्या करना है, ड्यूली ऑडिटेड हो गया ना, अलोंग विथ यहाँ पे आप ऐड कर दो, इसके आगे मैं लिख देता हूं अलोंग विथ, यहां पे लिख दो along with that a declaration must be given to the effect along with it a declaration to this effect, a declaration to this effect shall also be submitted, shall also be submitted by auditor in form DPT3.
in DPT 3। कैसा होता है ना, देख, मैं तो अमेंडमेंट ऐसे ही पढ़ता हूँ, मैं जाके बेयर टेक्स्ट में देखता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि बेयर टेक्स्ट में समझ में आ जाएगा। उन्होंने बेयर टेक्स्ट को लिया, यहाँ पे अपने लैंग्वेज में चेंज किया और अमेंडमेंट करते वक्त बेयर टेक्स्ट के हिसाब से आपको अमेंडमेंट बता रहे हैं, जबकि उन्होंने अपने हिसाब से आपको अमेंडमेंट बनानी चाहिए थी कि भाई हमने ये लिखा है आप ये लिखो। इंस्टेड उन्होंने क्या बता, बेयर एक्ट में ये लिखा था अब आप ये लिख दो। अब बेयर एक्ट लिखा ही नहीं आपने यहाँ, तो हम कैसे चेंज करें। 5.24 में और एक चेंजेस है, बोला ना उन्होंने 5.24 में भी ये पॉइंट कहीं आया है, सेम पॉइंट। अब वो कहाँ आया है, उसमें लिखा है एक्चुअली पॉइंट, चलो मैं ढूंढ लेता हूँ, उसमें लिखा है फाइव पॉइंट नंबर 19, ठीक है, point number 19, duly audited, same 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 same. आपको यहाँ पर भी वो सेम वर्ड्स लिखने हैं जो वहां पे लिखे हैं, ये जो वर्ड्स लिखे ना हमने। चलो ये, ये जो है ना, along with it a declaration to this effect shall also be submitted by auditor in DPT 3, ये आपको लिखना है पॉइंट नंबर 19 पेज नंबर 5.24 पे। आगे same, along with it a declaration to this effect shall be submitted by the auditor in DPT 3। Done. ये यहाँ पे आपको लिखना है, ये यहाँ पे, यहाँ पे लिखना है आपको, along with it a declaration to this effect shall also be filed by auditor in form DPT 3। चलो हो गया, लिख दिया, दो अमेंडमेंट और हो गई। अब चलते हैं आगे। चलो इसके आगे आता है registration of charges. Charges amendment कहाँ है? 6.6 कहां पर है? In sub rule 5, sub rule 5 is newly inserted. अच्छा ये तो पूरा का पूरा rule 3 after rule sub rule नया का नया एक पूरा का पूरा सब रूल ऐड किया है, ठीक है। रूल 3 में सब रूल 5 ऐड कर दिया है।
रूल थ्री में ये जो पॉइंट नंबर फोर है, है ना, इसके आगे सब रूल फाइव ऐड करना है आपको। ओके, तो सुनो ना, ये जो सी है ना, सी, सी के बाद आपको ये दिख रहा है D, extension of time limit, ये सी और डी के बीच में अमेंडमेंट आई है। अब आप इसको अगर डी, डी कर देंगे अमेंडमेंट को तो गड़बड़ हो जाएगी, तो आप उसको एक काम कर सकते हो, सी वन कर देना पॉइंट नंबर अभी के लिए, बट नए मॉड्यूल में आपको पॉइंट नंबर डी लगेगा और ये पॉइंट नंबर ई मिलेगा, फिर ये एफ हो जाएगा और ये जी हो जाएगा, और इस तरह से टोटल जी पॉइंट्स इसमें हो जाएँगे, ठीक है। लेकिन अभी हम इसको चेंज करने के अलावा हम सी वन कर देंगे और सी वन करके एक पूरा का पूरा नया पॉइंट हम ऐड कर देंगे, ठीक है। पॉइंट क्या ऐड होगा वो देख लेना। Nothing contained in this sub rule shall apply to any change required to be created or modified by banking company under section 77 in favor of RBI when any loan or advance has been made to it under subclause D of clause 4 of section 17 of RBI Act 1934. RBI भी लोन देती है, याद रखना, आरबीआई भी लोन देती है, और जब आरबीआई लोन देती है तो वो लोग भी चार्ज क्रिएट करते हैं, ऐसा नहीं कि वो लोग चार्ज क्रिएट नहीं करेंगे, ठीक है। अगर आरबीआई ने लोन दिया है किसी भी बैंकिंग कंपनी को, आ, उसके लिए रूल भी है हमारे पास, सेक्शन 17 सब, आ, क्लॉज 4 और सब क्लॉज डी उसके लिए है। तो कोई अगर लोन या एडवांस आरबीआई ने दे रखा है किसी बैंकिंग कंपनी को, ठीक है, और बैंकिंग कंपनी को आरबीआई ने अब इंस्ट्रक्ट किया है कि चलो आपने मुझे लोन रिपे कर दिया, अब एक काम करो, जितने का लोन रिपे किया उतने से अब जो सिक्योरिटी या चार्ज है उसको आप मॉडिफाई कर दो, अल्टर कर दो, कम कर दो, रिड्यूस कर दो। तो ये आरबीआई कह रहा है, तो आरबीआई कह रहा है इसलिए बैंक क्या करेगी, ये चेंजेस कर देगी। And therefore nothing contained in this rule shall apply to a charge required to be created or modified by a banking company under section 77 in favor of Reserve Bank of India. तो कई बैंक्स लोन लेती है, एडवांसेस लेती है आरबीआई से, कई बार आरबीआई को देना पड़ जाता है किसी बैंक को डूबने से बचाने के लिए, और वहाँ पर भी आरबीआई कुछ ना कुछ चार्ज क्रिएट करता है, ठीक है। तो ये पॉइंट आपको यहाँ पर ऐड करना है verification of instrument of charge के बाद में, ठीक है, उसके बाद और ये एक्सटेंशन ऑफ टाइम लिमिट से पहले। चलिए ये तो इजी था। इसके बाद एक और है, ये तो ए एक हो गया, दूसरा एक और चेंज आया है भाई लोग, ये चेंज कहाँ आया है, ये आया है पेज नंबर, अच्छा पेज नंबर नहीं बताया, एक नया ऑल टुगेदर सब रूल ऐड कर दिया गया है, ठीक है। After rule 12 the following rule shall be inserted, ठीक है, रूल 12 के बाद यहाँ पर हम रूल 13 भी इंसर्ट कर देंगे। यहाँ पर हमने रूल 12 तक डाला है, अब रूल 13 भी हम इंसर्ट कर देंगे। कहाँ पर करें, ये एक बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एक काम करते हैं, रूल 12 के बाद करते हैं। जगह ढूंढ रहा हूं मैं, रुको रुको, इसके लिए परफेक्ट जगह भी तो ढूंढना पड़ेगा ना। कहाँ है रे भाई? हाँ, rectification in register of charges on account of omission of और मिसस्टेटमेंट, इसके बीच में कर ले क्या? जो अच्छी जगह ढूंढ रहा हूँ उसके लिए। मेक एंट्रीज हो गया, इंटीमेशन अलग है। हाँ, एक काम करते हैं, ये जो रेक्टिफिकेशन आ रहा है, ठीक है, ये रेक्टिफिकेशन आ गया, इसके बाद में देखते हैं। एक काम करेंगे तो लास्ट में ऐड करना पड़ेगा हमको, ये एकदम लास्ट में ऐड कर देंगे हम लोग इसको, ठीक है। ये जो रूल है ना, ये यहाँ पर भी रूल्स के बाद भी देखें ना, सबसे लास्ट में रूल आया है, तो इसलिए ये रूल 13 अपन एकदम लास्ट में, चैप्टर जो एंड हो रहा है ना, तो एक काम करो समरी से जस्ट पहले इसको ऐड कर दो यहाँ पर अमेंडमेंट। हम्म, क्या ऐड करना है, एक नया रूल आपके लिए हम लेकर आ रहे हैं। नया रूल क्या है, signing of charge e forms by insolvency resolution professional और resolution professional liquidator of companies under resolution और लिक्विडेशन। तो चार्जेस क्रिएटेड है ऑलरेडी कंपनी के कुछ असेट्स के ऊपर, और वो कंपनी लिक्विडेशन में चली गई है, करेक्ट। अब लिक्विडेशन में जाने के बाद बहुत सारे चार्जेस हम क्लियर करेंगे, कंपनीज मतलब असेट्स बेचेंगे, चार्ज क्रिएट करेंगे, एक्स्ट्रा अमाउंट बच गया तो बाकियों को पे करेंगे। तो बहुत सारे फॉर्म्स इस प्रोसेस में भरने पड़ सकते हैं, सी एच जी 1 हो, 4 हो, 8 हो, 9 हो। अब ये फॉर्म कौन भरेगा, कंपनी? नहीं, कंपनी तो इंसॉल्वेंसी में चली गई है। तो अगर कंपनी इंसॉल्वेंसी में जाती है तो उनके जगह कौन आता है, उनके जगह आते हैं रिजोल्यूशन प्रोफेशनल या रिजोल्यूशन प्रोफेशनल जिसे कहते हैं, या जिसे हम लिक्विडेटर कहते हैं, ये आते हैं। तो एक काम करो, ये जो सारे फॉर्म्स है ना, C H G 1, 4, 8, 9 या जो भी फॉर्म उनको साइन करना पड़ रहा है, ये फॉर्म को साइन करने की पावर इंसॉल्वेंसी रिजोल्यूशन प्रोफेशनल को डाल दो, या रिजोल्यूशन प्रोफेशनल को दे दो, या लिक्विडेटर को दे दो कंपनी के, जो कंपनी लिक्विडेशन में है उसको, ठीक है। और ये लोग ये सारे फॉर्म भर के आरओसी को देंगे। अब कंपनी की जिम्मेदारी खत्म हो जाएगी, क्योंकि कंपनी तो इंसॉल्वेंट हो गई। तो ये सीएचजी फॉर्म्स फिल करके भरने का काम हम लोग किसको दे देंगे, इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल को दे देंगे। तो इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये कॉमन सेंस था, पहले भी वही लोग करते थे, अब बस बाय लॉ वो लोग कर रहे हैं। पहले उन लोग बाय मजबूरी करते थे, अब वो बाय लॉ करने लगे। So not a major update.
Then let's go to next, ये है management and administration. Management and administration में चलते हैं। मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन, अब इसके अंदर क्या-क्या चेंजेस है देखो जरा। तो इसके अंदर आपको पेज नंबर 7.21 पे बुलाया गया है। 7.21 पे हम लोग चले जाएँगे। हम्म, आ गए। क्या पॉइंट है भाई? Sub rule 3 of rule 14 is newly inserted. अच्छा, ये सब रूल नया आया है। पहले इसके आजू बाजू के सब रूल पढ़ ले, फिर ये सब रूल अपन पढ़ लेंगे। सो, ये बता क्या रहा है पहले ये देख लेते हैं। यहां पर हम लोग आ गए हैं सेक्शन 94। अच्छा, प्लेस ऑफ कीपिंग और एंड इंस्पेक्शन ऑफ रजिस्टर रिटर्न, ये वाले सेक्शन में हम लोग आ गए हैं। इस सेक्शन के बाद हमने प्रिजर्वेशन के बारे में पढ़ा। ये प्रिजर्वेशन के बारे में पढ़ा ना, रूल 15 वगैरह आ गया और चेंज है रूल 14 में ऐड करना है। रूल 14 कहाँ है? हाँ, ये रहा रूल 14 सब रूल 2। तो register will be kept and maintained by the company under section 88 and annual return will be filed under 92। और ये सब कुछ हम कहाँ रखने वाले हमारे रजिस्टर्ड ऑफिस के अंदर। Now such registers और copies will be kept at any other place in India where more than 1/10 of the total number of members entered in the register reside. वो भी कब? जब स्पेशल रिजोल्यूशन पास हुआ हो तो। Provided further that for, uh, period for which the register return or records are required to be kept shall also be as may be prescribed. ठीक, कितने टाइम रखना है हम प्रिस्क्राइब करेंगे। अब वो प्रिस्क्रिप्शन देखने के लिए हम लोग रूल 14 में आए। तो रूल 14 में हमने पहले देखा सब रूल 1, फिर देखा सब रूल 2, ये दो हमने पढ़े थे। अब उसके आगे सब रूल 3 ऐड हुआ है। पहले हम सब रूल 1 पढ़ेंगे, फिर 2 पढ़ेंगे, फिर 3 क्या ऐड हुआ वो समझेंगे। सब रूल 1 बोलता है registers and indices maintained under section 88 और returns under section 92 shall be open for inspection during business hours. ये हमने बताया reasonable time every working day में आप डिसाइड कर सकते हैं। तो जो मेंबर्स है, डिबेंचर होल्डर्स है, सिक्योरिटी होल्डर्स है या जो बेनिफिशियल ओनर्स है, वो बिना पेमेंट ऑफ फीस के वो वहां पे जाकर उसको इंस्पेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, ये हमने आपको बोल दिया है। और अगर कोई एक्सट्रैक्ट मांग रहा है आप उनसे पैसा ले सकते हो, not exceeding 50 rupees, वो भी आपको आर्टिकल में मेंशन करना पड़ेगा। ठीक है, ओके। हर, हर वर्किंग डे में एटलीस्ट 2 घंटे के लिए इंस्पेक्शन के लिए ओपन रहने चाहिए। मैं फास्ट जा रहा हूं because ये हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। सब रूल 2 कहता है any member, debenture holder, security holder या बेनिफिशियल ओनर एक्सट्रैक्ट्स भी लेकर जा सकता है और उसके लिए आप उनसे amount not exceeding 10 rupees per page का चार्जेस भी ले सकते हो, लेकिन आपको 7 दिन के अंदर वो अमाउंट देने, पे करने के 7 दिन के अंदर आपको उसको एक्सट्रैक्ट दे देना पड़ेगा। Provided that.
आ, ये जो रिटर्न्स है या जो डॉक्यूमेंट्स है ये इंस्पेक्शन के लिए अवेलेबल नहीं रहेंगे जो हम बताएंगे। फॉर एग्जाम्पल कुछ पर्टिकुलर, सच पर्टिकुलर्स जो हम बताएंगे, ठीक है, वो हम बताएंगे, we will prescribe, जो अवेलेबल नहीं रहेंगे, ठीक है, हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसके बाद यहां पर आप लिखेंगे अमेंडमेंट, और अब यहां पे एक पॉइंट ऐड करेंगे और यहां पर आप एक पेज में वो पॉइंट लिखेंगे। क्या पॉइंट लिखेंगे? ये वाला, Notwithstanding anything contained in subrule 1 and 2, the following particulars of the register or index or return in respect of members of the company shall not be made available. तो जो सब रूल 2 में मैं आपसे बात कर रहा था, ये जो प्रोविजो में बात कर रहा था कि मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी इंफॉर्मेशन एक्सट्रैक्ट में नहीं दी जाएगी, अब वो इंफॉर्मेशन बता दी गई है, ठीक है। Shall not be made available under for any inspection under subsection 2 और for taking extract under subsection 3। कौन सी कौन सी? एड्रेस और registered address of body corporate. मैं नहीं चाहता कि लोग, लोग के घर जाओ आप, मैं नहीं चाहता। अगर से फॉर एग्जांपल आपने मेरे से रजिस्टर ऑफ मेंबर मांगा, अगर मैं आपको रजिस्टर ऑफ मेंबर का एज it is print दे दूं तो हर एक मेंबर का मोबाइल नंबर, हर एक मेंबर का ईमेल आईडी, हर एक मेंबर का PAN card, Aadhaar card, driving licence number, address, आपको दुनिया भर के इंफॉर्मेशन खाली पीली फोकट में बैठ के मिल जाएंगे। और फिर आप उन लोगों को मैसेज करोगे, ईमेल करोगे और उन लोगों से आप फालतू की बातें करोगे, ट्रोलिंग करोगे या आप उनको परेशान करोगे। हम नहीं चाहते। हम अपने किसी भी मेंबर का एड्रेस, और अगर मेंबर हमारी कंपनी है तो उस कंपनी का रजिस्टर्ड एड्रेस आपको नहीं देंगे, मेंबर का ईमेल आईडी नहीं देंगे, मेंबर का यूनिक आइडेंटिफिकेशन नंबर नहीं देंगे और मेंबर का पैन नंबर नहीं देंगे। हम ऐसी कोई भी चीज नहीं देंगे जिससे आप उसको परेशान कर सको। तो अगर आप मेरे से आप आए और मुझे कहा कि सर मुझे आपका मेंबर रजिस्टर देखना है, मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन ये सारी चीजें नहीं दिखाऊंगा। और ये कॉमन सेंस है, इससे भी ज्यादा चीजें छुपानी चाहिए सर, मोबाइल नंबर भी छुपाना चाहिए, बैंक अकाउंट डिटेल्स छुपाने चाहिए। तो जो सारी चीजें आप देख सकते हो उसमें से ये सारी चीजें मैं हटा दूंगा, ठीक है। तो ये अब बस ऐड हो गया। अब ये कॉमन सेंस है समझने के लिए, हम नहीं चाहते कि हमारे ये सेंसिटिव, देखो बेसिकली ये सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है, और अगर ये सेंसिटिव इंफॉर्मेशन है तो मैं नहीं चाहूंगा कि कोई भी बंदा आके 10 रुपए देके मेरी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन बाय लॉ लेकर चला जाए। चोरी करना तो अलग है, बाय लॉ लेके जा रहा है ये, ये मैं नहीं चाहता, तो मैंने इसको हटा दिया। बस एक छोटा सा ये लॉ आपको ऐड करना है, मैंने आपको जगह बता दी है, यहाँ पे आपको ऐड करना है, पेज नंबर 7.21 पे एग्जैक्टली कहाँ अमेंडमेंट करना है बता दिया। अब चलते हैं आगे, declaration and payment of dividend, declaration and payment of dividend, dividend, dividend. सबसे ज्यादा अमेंडमेंट अकाउंट्स में ही है, डिविडेंड में कहाँ है अमेंडमेंट? डिविडेंड में 8.21, तो ये है 8.21। क्या अमेंडमेंट है देखते हैं। Central government has amended IEPF authority, उसके रूल्स के हिसाब से चेंज किया है। In rule 3, in sub rule 2, after clause F the following shall be inserted. मतलब क्लॉज एफ के बाद एफ ए करके ऐड हुआ है, एक नया क्लॉज ऐड हुआ है, ठीक है। Rule 3 sub rule 2 clause F, rule 3 sub rule 2 clause F, देखते हैं यही है वो, देखते हैं ना। रूल 3, ठीक है, नहीं मुझे ना पहले एक बार कंफर्म करने दो, क्या है मेरे को इस पे भरोसा नहीं है, मैं मजाक नहीं कर रहा। क्या है, देखो मैं आपको बताना के लिए मैं कुछ भी बता सकता हूँ, लेकिन मैं क्यों आपको जबरदस्ती ये करूँ ना, क्यों करूँ मैं। Rule 3 sub rule 2, okay, Central Amended Investigation Protection for Authority, Account Audit and Transfer Fund Rules, okay, Account Audit and Transfer Fund Rules, ये वाले रूल्स है। इस रूल का फंड वाला, हाँ आप देखो, all income earned by authority in any year, उसके आगे ये अमेंडमेंट आया है, all income earned by authority in any year. अब मैं आपको ढूंढ के बता सकता हूँ, हाँ मेरे को पता था यही है पॉइंट नंबर एफ, लेकिन क्या है जब तक आप कंफर्म नहीं करते ना, मेरे हिसाब से कंफर्म किए बिना फिर टीचर किस काम का अगर वो कंफर्म ना कर सके। तो ये एफ ए यहाँ पे ऐड करना है आपको, अमेंडमेंट है, ठीक है, आरटीपी के हिसाब से एफ ए। बेसिकली पहले देखते हैं हम काय में अमेंडमेंट कर रहे हैं, फिर समझ में हम लोग क्या देख रहे हैं, what are the other amounts that will go to the fund. तो हमने देखा कि फंड के अंदर, अ, सेक्शन 125 ए टू एन वाला अमाउंट जाता है, है ना। ऐसे शेयर जिसका डिविडेंड क्लेम नहीं हुआ 7 इयर्स हो गए, any benefit arising, uh, you know, out of those shares, then grant fees, sums received by the authority, income earned by the authority in any year, अगर इनकम आती भी है अथॉरिटी को, उसके आगे एफ ए ऐड किया है, all shares held by an authority in accordance with the provision of subsection 9 of section 90 of the act and all the resultant benefit arising out of such shares without any restrictions. अब पहले इसके लिए देखना पड़ेगा सेक्शन 90 क्या है। तो सेक्शन 90 है register of significant beneficial owners in a company. मैंने आपको कहा है कि सेक्शन 90 के अंदर एक आप देखेंगे ना अगर, तो सेक्शन 90 के अंदर का सबसे खतरनाक सबसेक्शन है सबसेक्शन 9, उसको पहले पढ़ लेते हैं।
ये देखो, ठीक है। अब इस रूल के अंदर क्या होता है, A company or any person aggrieved by the order of tribunal may make an application to a tribunal for relaxing or lifting of restrictions within a period of 1 year from the date of order, provided that if no such application has been filed within a period of 1 year from the date, then such shares shall be transferred without any restrictions to the authority con-, uh, consistent of 125, यानी कि Investor Education and Protection Fund। तो अब क्या होता है, कुछ लोग बेनिफिशियल इंटरेस्ट ओन कर लेते हैं मगर बताते नहीं, और जब उनसे सवाल किए जाते हैं कि भाई भाई सुनो, तुम्हारे जो शेयर्स हैं हम उसको फ्रीज कर रहे हैं, क्या बोलता है सेंट्रल गवर्नमेंट, हम तुम्हारे शेयर्स फ्रीज कर रहे हैं because तुमने हमको बिना बताए, जबकि तुम्हारा काम था बताना, तुमने यहाँ पे सिग्निफिकेंट बेनिफिशियल ओनरशिप ले ली है और तुमने हमको बताया नहीं है, तुम्हारा फर्ज था। अगर तुम ध्यान से पढ़ोगे तो तुम्हारा सब रूल, अ, सेक्शन 90 सब सेक्शन 1 बोलता है कि एवरी इंडिविजुअल, चाहे वो अकेला हो या किसी के साथ हो, अगर उसके पास प्रिस्क्राइब नंबर ऑफ शेयर्स किसी कंपनी के है तो उसे हम सिग्निफिकेंट, अ, अ, बेनिफिशियल ओनर बोलेंगे। तो आप हमारे कंपनी के सिग्निफिकेंट बेनिफिशियल ओनर बन गए और आपने हमको बना, बताया भी नहीं, और अब आप कंपनी को अक्वायर करने की कोशिश कर रहे हो सिग्निफिकेंट, क्योंकि आपके पास है, आप कंपनी को इनडायरेक्टली इन्फ्लुएंस और अक्वायर करने की कोशिश कर रहे हो। तो ऐसे में सेंट्रल गवर्नमेंट को लोग अप्लाई कर सकते हैं, और अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट को अप्लाई करोगे कि हे देखो यहाँ पर एप्लीकेशन कर सकते हो आप सेंट्रल गवर्नमेंट को कि सर आ, हमने, हमने इनसे बहुत पूछा, इन्होंने हमको सेटिस्फैक्टरी जवाब नहीं दिया, इनके जो शेयर्स है उस पर फ्रीज कर दो सर उसको, इनको हम डिविडेंड पे नहीं करेंगे, हम फ्रीज करवा देंगे, इनको हम बोनस इशू नहीं करेंगे, फ्रीज करवा देंगे, इनको हम राइट इशू नहीं देंगे, फ्रीज करवा देंगे, हम इनको वोटिंग राइट भी नहीं देंगे, फ्रीज करा देंगे। All the rights that are available on those shares हम सबको फ्रीज करवा देंगे। सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला ठीक है हम इसको फ्रीज करवा देंगे, लेकिन फ्रीज करने के बाद आगे वाले व्यक्ति को भी अपना पॉइंट रखने का मौका मिलना चाहिए। तो हमने आगे वाले व्यक्ति को पूरा एक साल का मौका दिया कि एक साल के अंदर आओ और हमें एक्सप्लेन करो कि आपके पास ये शेयर कैसे आए, गलती से हो गया, आपका इंटेंशन क्या था, do you want me to lift the freeze, आप मुझे बताओ। अगर आपका जेन्युइन रीजन रहा, अगर आप मुझे कन्विंस कर सके तो मैं आपका वो क-, लिफ्ट कर दूंगा, और मैं जिसको शेयर्स ट्रांसफर करना है मैं आपसे करवा भी सकता हूँ या मैं आपके पास रहने भी दे सकता हूँ एक बार को, बस ट्रिब्यूनल सेटिस्फाई हो जाना चाहिए, सेंट्रल गवर्नमेंट सेटिस्फाई हो जाना चाहिए। लेकिन अगर एक साल हो गया, ऑफ कोर्स जो चोर है वो थोड़ा ना सामने आएगा, एक साल हो गया और ये बंदा सामने नहीं आ रहा है, तो हमने कहा हम आपको कोई सजा नहीं देंगे, ये जो सारे शेयर्स आपके नाम पे थे ना, ये सारे शेयर्स हम अब आपके हाथ से उठाकर हम इसको investor education and protection fund में डाल देंगे। और क्योंकि उन्होंने ये लॉ लाया, क्योंकि उन्होंने यहां पर ये लॉ लाया कि हम investor education and protection fund में आपके सारे शेयर्स डाल देंगे, हमें investor education and protection fund में अमेंडमेंट लानी पड़ी कि all the shares held by authority in accordance with section 90 sub section 9 and all their resultant benefits shall also be a part of investor education and protection fund. अब उन्होंने बोला कि मैं इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड में डाल देता हूं, तो यहां पर भी तो अब उन्होंने कैच फेंका है तो हमें भी तो कैच करना पड़ेगा ना भाई। तो उसने सेक्शन 90 सब सेक्शन 9 में फेंका है थ्रो, अब हम यहां पर उसको rule 3 sub rule 2 clause F के बाद क्लॉज एफ ए डालकर हम उसको कैच कर रहे हैं और हम कह रहे हैं कि ठीक है इन्वेस्टर एजुकेशन प्रोटेक्शन फंड में आप ये वाले शेयर्स और उसके बेनिफिट्स रख सकते हैं, बस। तो बस ये लाइन एफ ए करके आपको यहां पर ऐड कर देना है, ठीक है। मैंने आपको पूरा डिटेल बताया, सेक्शन 90 जाकर आपको बताया मैंने, ठीक है, इसलिए अब चलते हैं आगे। अब इसके बाद हम लोग देखेंगे अगला अमेंडमेंट। अब accounts of the company, last chapter, इसके अंदर अमेंडमेंट है, देख लेते हैं। Ministry of corporate affairs has made clarification with respect to CSR. अब ये कुछ क्लैरिफिकेशन से, अब ये कहाँ डालना या अगर मुझसे पूछोगे तो मैं आपको बता देता हूं, इन्होंने भी पेज नंबर बताया होगा 9.47 निकाल लो भाई, 9.47 सीएसआर वाला। एक तो पहले सीएसआर के कम सर्कुलर्स थे जो इन्होंने और सर्कुलर्स ऐड कर दिए। अब यहाँ पे ये जो सर्कुलर नंबर है ना, ये देखो circular number 1, circular number 2, circular number 3। अब इसके आगे ये सारे ऐड कर दो। <clears throat> ये जो सारे सर्कुलर दिख रहे हैं 4, 5 और 6, ठीक है। मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ, वो छपरी सर्कुलर से। In continuation with ministry's general circular, wherein it was clarified that spending CSR funds on COVID is an eligible CSR activity, it is further clarified that spending CSR fund for creating health infrastructure for COVID care, establishing medical oxygen generation and storage plants, manufacturing, supplying of oxygen concentrators, and ये सारी चीजें आप पढ़ ले, ventilator, cylinder, other mechanical equipment, ये सब सीएसआर के अंदर आएगा। Uh, relating to promotion of healthcare, including preventing healthcare, disaster management, ये सब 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 सीएसआर के अंदर आएगा। Reference is also drawn to item number 9 in schedule 7, which permits contribution to specific research and development project as well as contribution to public fund, universities and certain organizations engaged in conducting research in science, technology, engineering and medicine. They are also eligible as CSR activity. तो अगर आप सीएसआर के लिए, मतलब कोविड के लिए, वैक्सीन के लिए भी रिसर्च करने के लिए पैसा डालोगे तो वो भी पैसा यहाँ पर हम सीएसआर में मान लेंगे। Companies, including government companies, may undertake activities or projects or programs using CSR funds directly by themselves or in collaboration with or shared responsibility with other companies, subject to fulfillment of policies, rules and guidelines issued by ministry from time to time. अब उन्होंने कहा है कि आप अपने सीएसआर फंड को अपने आप इस्तेमाल कर सकते हो या in collaboration with other companies आप सीएसआर पॉलिसी के रिक्वायरमेंट्स को फुलफिल करते हुए सीएसआर के एक्टिविटीज आप अंडरटेक कर सकते हो और हम आपको जो गाइडलाइंस देते हैं उस गाइडलाइंस को अगर आप फॉलो करें तो हम उसको एलिजिबल कर देंगे।
मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स एक और अमेंडमेंट डाला है उन्होंने, फिर से कोविड के रिलेटेड ही है। ओके, कहा है कि it is further clarified that spending CSR fund on COVID-19 vaccination of person other than employees and their families is an eligible CSR activity. पहले सिर्फ फैमिली और एम्प्लॉय था, अब अगर कोई कंपनी किसी रैंडम इंसान को भी कोविड वैक्सीन देती है वो भी एक एलिजिबल सीएसआर एक्सपेंडिचर हो जाएगा। ठीक है, और आप उसको पॉइंट नंबर सेवन में डाल देंगे, promoting health care including preventive health care. ठीक है, आप उसमें डाल दोगे। नेक्स्ट, हर घर तिरंगा कैंपेन, उसके लिए एक सीएसआर फंड आप डाल सकते हो। हर घर तिरंगा a campaign under aegis of Azadi ka Amrit Mahotsav, ये अभी चल रहा है आपको पता है, is aimed to invoke the feeling of patriotism in the hearts of people and to promote awareness about the Indian national flag. In this regard, it is clarified that spending a CSR amount, a CSR fund for the activities related to this campaign, such as mass scale production and supply of national flag, outreach and amplification efforts, and other related activities are also eligible CSR activities. तो आप जाकर किसी भी कंपनी से बोल सकते हो कि भाई हमें तिरंगा दो, हम हमारे घर के ऊपर लगाने वाले हैं, बड़ा तिरंगा लगाएँगे। जो भी एक्सपेंस कंपनी करेगी आपको तिरंगा देने में, वो उनका एक सीएसआर एक्सपेंडिचर माना जाएगा। And it is said that it is promoting our education and culture. <clears throat> Okay, ठीक है, तो ये भी सीएसआर में आ जाएगा। इसके बाद और एक एक्टिविटीज है the central government. अब इसके बाद 9.54 में कुछ अमेंडमेंट है, यहाँ पे हो गया। अब इस, इसके आगे ऐड कर दिया ना आपने, मैं लिख देता हूँ भाई, यहाँ पे आपको सर्कुलर्स ऐड करने हैं। ठीक है, अमेंडमेंट जो सारे सर्कुलर्स मैंने अभी बताए वो सारे आपको वहां पे लिखने हैं। अब जाते हैं 9.54 में। ठीक है, यहाँ पर क्या चेंजेस है देख लेते हैं। In rule 12 after sub rule 1A the following sub rule shall be inserted. एक नया सब रूल 12 1A, direct दिखता है तो ठीक, हाँ डायरेक्ट दिख गया है। इसके आगे यहाँ पर आपको डालना है, आपको दिख नहीं रहा होगा तो मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। ठीक है, पेज नंबर 9.54 में ये जो 1A है इसके आगे एक नया डालना है। क्या लिखा है उसमें? Every company covered under the provisions of 135 shall furnish a report on CSR to the registrar for the preceding financial year and onwards as an addendum to for AOC 4 and AOC 4 XBRL और AOC 4 NBFC as the case may be. ठीक है, कोई बड़ी बात नहीं है, आपको बस, अ, अपने जो भी आपने किया है सीएसआर में वो आपको 2020 से लेके अभी तक का एक बार को बताना है। एज एन एडिशन AOC 4 आपको एप्लीकेबल है या XBRL वाला एप्लीकेबल है या आपको एनबीएफसी वाला एप्लीकेबल, जो भी आपको एप्लीकेबल है उसमें आपको ऐड कर देना है। Provided that for the preceding financial year 2021 form CSR 2 shall be filed separately on or before 31st of March 2022 after filing this.
तो अभी के लिए टेम्परली हम उसको एज एन एडेंडम आपको लगाने दे रहे हैं एज ऑफ now, क्योंकि अब ये नया कंसेप्ट है, इसलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि एग्जिस्टिंग फॉर्म में आप अटैच कर लो। अभी मैं आपसे मांग रहा हूं, लेकिन आगे जाकर फाइनेंशियल ईयर 2020 और 2021 के आगे के जो, अ, अ, जो ईयर्स है और उसका जो सीएसआर एक्सपेंडिचर है उसमें मैं आपको ये एडेंडम देने नहीं दूंगा। आपका एओसी 4 अलग जाएगा और आपका सीएसआर 2 फॉर्म नंबर अलग जाएगा। इसके लिए हम एक नया फॉर्म ला रहे हैं, फॉर्म सीएसआर 2, ये अलग जाएगा। ये दो अलग-अलग फॉर्म आपको फाइल करने पड़ेंगे। दोनों फॉर्म ऑन और बिफोर थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च 2022 आपको अलग से फाइल करना पड़ेगा सीएसआर 2। तो अभी के लिए हम सीएसआर 2 को, ये जो सीएसआर 2 फॉर्म है इसको हमने अभी आपके एओसी फॉर्म में ऐड कर दिया है। आपको एओसी 4 हो सकता है, 4 एक्सबीआरएल हो सकता है, या आपको 4 एनबीएफसी हो सकता है, जो भी है आपका जो भी केस है, आप कौन सी कंपनी है उस पर डिपेंड करता है। उसके साथ ही हमने अटैच कर दिया है, लेकिन ये सिर्फ और सिर्फ 2020 और 21 के लिए है। अगर आप 2021 और 22 के लिए फिल करने जाएंगे तो आपको ये दो सेपरेट फॉर्म भरने पड़ेंगे। एक सीएसआर 2 भरना पड़ेगा थर्टी फर्स्ट मार्च तक के पहले, और एक एओसी 4 या 4 एक्सबीआरएल या 4 एनबीएफसी, डिपेंडिंग अपॉन आपको कौन सा एप्लीकेबल है, अलग भरना पड़ेगा। तो अभी आप एक फॉर्म भर रहे हो, यहाँ पर आपको एक और दो, दो अलग फॉर्म भरने पड़ेंगे, ठीक है। इसके बाद पेज नंबर 9.5 में एक और अमेंडमेंट है, पुराना पीछे कैसे गया ये, ठीक है, 9.5 श्योर, मेरे को लग रहा है वो गलत लिख दिया उन्होंने कुछ। 9.5 में कहाँ है, बुक्स ऑफ अकाउंट का ये तो क्या लिख रहा है ये, in the company's account rule 14, in the proviso to sub rule 1 of rule 3, अच्छा इसमें दिख रहा है 9.5 पेज नंबर, ये जो बोल्ड में दिख रहा है ना यहाँ, दिख रहा है provided for financial commencing on after first day of April 2022, इसको आपको चेंज करना है 2023, एक साल से बढ़ा दिया है। कुछ नहीं, अरे ये ऐसे ही होता रहेगा, पता है क्या, ये ऐसे ही होता रहेगा। देखो अभी आपको मैंने बताया था कि ऑडिट ट्रेल वाला फीचर अब मैंडेटरी हो गया है, पता है ना आपको, ऑडिट ट्रेल वाला फीचर मैंडेटरी हो गया है। अब हुआ क्या, इन्होंने बोल तो दिया ऑडिट ट्रेल मैंडेटरी, बट हमारे बैक एंड में सॉफ्टवेयर तो एनेबल्ड होने चाहिए, सॉफ्टवेयर तो होने चाहिए जिसमें ऑडिट ट्रेल इतने अच्छे से मेंटेन हो और एडिट ना हो, इतने सोफिस्टिकेटेड सॉफ्टवेयर तो चाहिए। या कंपनी चिल्लाने लगी कि सर आपने तो बोल दिया, आपका मुंह खुला और आपने बोल दिया ऑडिट ट्रेल मैंडेटरी, अरे हमारे पास सॉफ्टवेयर ही नहीं है, हमारे एसएपी को भी अगर हमें इतना परफेक्ट बनाना है तो हमें वक्त लगेगा। तो गवर्नमेंट ने समझा और अब इसको 1 अप्रैल 2022 की जगह अप्रैल 2023 कर दिया, यानी हमने आपको एक साल और दिया, चलो एक साल और ले लो, लेकिन 1 अप्रैल 2023 यानी कि अभी कुछ दिनों में, अब इसके बाद की जो आप अकाउंटिंग करोगे अब उसमें तो मेरे को ऑडिट ट्रेल चाहिए। मैं एक बार का 21-22 मैंने तुमको माफ किया, फाइनेंशियल ईयर 22-23 ऑनवर्ड्स मैं तुमको माफ नहीं करूंगा, और तब तो तुमको ऑडिट ट्रेल मेंटेन करने ही पड़ेंगे। चलो 22-23 में कर लेंगे, ठीक है, 21-22 में नहीं कर पाए तो कोई बात नहीं, 22-23 में हमको, अगर 22-23 में भी नहीं कर पाए अगर तो, लेकिन 23-24 में तो करना ही करना है, ठीक है। तो बेसिकली 1 अप्रैल 2023 ऑनवर्ड्स आपको ऑडिट ट्रेल अब कंपलसरी हो गया है। वो ऐसा होता है, ऐसे कोई भी बहुत सारे जब बड़े लॉ आते हैं ना तो टाइम पे कंप्लीट नहीं हो पाते। फिर है one B letter and word 31 March 22, figures 31 March मई 22, ठीक है, एक और बार देख लेते हैं। वन बी कहाँ है भाई, वन बी इसका भी पेज नंबर दिया नहीं है क्या? पॉइंट बी, एक minute, 4.2 as covered in above in point B, provided for the preceding financial year, the CSR 2 shall be filed separately on or before 31 March 22. हाँ, तो उसको 22 को 31 मई कर देना है। ये बहुत आगे होगा ना, ये रूल 2 यहाँ कहाँ से आएगा? एक मिनट रुको, मेरे को रूल देखने दो। हाँ, वो सीएसआर में आएगा ना, सीएसआर यहाँ पर आएगा कहीं। सीएसआर 2 फॉर्म का आपको यहाँ पर देखना है, इन्होंने कुछ दिया है नहीं एंड बाद में फिर अपने को कंफ्यूज कर देते हैं, तो ये सब नया डाला है।
एक मिनट सर्च कर दूं क्या सी एस आर टू, ठीक है, क्योंकि ऐसे तो नहीं मिलेगा। इन्होंने क्या कहा है, accounts rule, rule twelve one B, twelve one B, rule twelve one B देखता हूं मैं, रूल नाइन है। ये लोग ना ऐसे करते हैं ना, कंफ्यूज कर देते हैं। कोई बात नहीं, अपन देखेंगे। एक तो सारे अमेंडमेंट लेते नहीं, ऐसे भी नहीं कि हम लोग अमेंडमेंट ले ले। <clears throat> नहीं, सारे अमेंडमेंट नहीं लेते ये, नहीं तो मैं इतना घूम रहा होता क्या, तभी तो दिक्कत है। क्या लग रहा है तुमको, क्यों दिक्कत है फिर? हम्म, फाइलिंग ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स पे जाना है हमको। एक मिनट, मिल जाएगा, don't worry. हम्म, हम्म, एक बार देख लेता हूं मैं। तो यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं, अब सुनो मजा देखो क्या हुआ है, ठीक है। मेरे को भी एक मिनट लगा निकालने में, लेकिन एक सेकंड एक मिनट ही लगा, ज्यादा मिनट नहीं लगे। सुनो गेम देखो क्या हुआ है। अब क्यों मैं आपको बता रहा हूं, यहां पर क्यों पेज नंबर नहीं लिखा है, यहां पेज नंबर नहीं लिखा है because ये आपके बुक में प्रिंटेड नहीं है, ये आपसे करवाया गया है पॉइंट नंबर बी में। यानी कि आपने अभी अभी पॉइंट नंबर बी का अमेंडमेंट किया। देखो ये वाला अमेंडमेंट किया ना हमने अभी, ये हमने अभी ऐड किया, याद है ये वाला कि भाई देखो हमने क्या बोला था कि अभी के लिए हम आपको AOC 4, AOC 4 XBRL और AOC 4 XBRL NBFC जो भी है उसके साथ साथ सीएसआर का फॉर्म अटैच करके सेंड करने का मौका दे रहे हैं। लेकिन, लेकिन दो हज़ार फाइन-, 2020 और 2021 के बाद के फाइनेंशियल ईयर्स के लिए, ठीक है, हम आपको C S R to form और एक मिनट एक मिनट एक मिनट, वापस से देखो, यहाँ पे बोला है every company covered under the provision of subsection 1 of section one, uh, nine, 135 यानी कि CSR shall furnish a report of CSR in form CSR 2 बराबर to the registrar for the preceding financial year, ठीक है, जो कि हमारा 2021 एंड ऑनवर्ड्स, सही बात है, सही बोल रहा था मैं, एंड ऑनवर्ड्स। इसको देने के लिए हमने आपको क्या कहा कि 2020, 2021 या इसके आगे के फाइनेंशियल ईयर्स में हम आपको क्या बोल रहे हैं कि आप AOC 4, AOC 4 XBRL या AOC 4 NBFC form को ही अटैच कर दो, CSR 2 form attach कर दो, उसी के साथ दे दो, कोई दिक्कत नहीं है। Provided that for preceding financial year, यानी कि 2021 के लिए सिर्फ और सिर्फ ओनली, ओनली बोल रहा हूं मैं, यहां पर आप काम करता हूं मैं, आ, ओनली कर देता हूं मैं, काम करता हूं, सुनो सबसे बेस्ट इंक इरेजर नहीं हो रहा इरेज, हाँ okay, only in, only for 2021। अब देखो only for 2021 what will happen, form CSR 2 will be filed separately on or before 31st of March 2020। दिखा यहाँ पे ये अमेंडमेंट में अमेंडमेंट है, और इसको आपको 31 मार्च नहीं पढ़ना है, क्या पढ़ना है वो देखो नीचे लिखा है, इसको आप 31 मार्च नहीं, क्या पढ़ोगे आप, ये देखो, ये देखो 31 मार्च को 31 मई कर दो, शैल बी सब्स्टिट्यूटेड। यानी अभी जो आपने अमेंडमेंट किया उस अमेंडमेंट को अमेंड करके 31 मई 2022 कर दो। देखो ये आपसे अमेंडमेंट करवा रहे हैं और आपके द्वारा की गई अमेंडमेंट को भी फर्दर अमेंडमेंट करवा रहे हैं। सर ये ऐसा क्यों हो रहा है? पहले ये अमेंडमेंट आया होगा, फिर उनको पता चला होगा यार 31 मार्च तक तो ये लोग नहीं बना पाएंगे, फाइनेंशियल ईयर एंड होता है, इनको 2-4 महीने का मौका दे दो। ठीक है, बोले इन्होंने 2 महीने का मौका दे दिया, अप्रैल और मई, अब बोले कि मई में भेज दो भाई, 2 महीने का मौका ले लो। यार ये क्या चिंदीगिरी है, क्या है ये, है? चिंदीगिरी है ये, ठीक है, ये हो गया है। वही मैं सोच रहा था, ये, ये पेज नंबर नहीं है, ये पेज नंबर अमेंडमेंट का अमेंडमेंट है, ये अमेंडमेंट का अमेंडमेंट है, ठीक है, याद रखना। चलो, तो जहां कहीं आपने वो अमेंडमेंट किए उसको 31 मार्च के जगह 31 मई कर देना। आगे चलते हैं। Central government has amended for point one as covered above in point C. ले बेटा, अरे रे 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 रे, अरे रे रे रे, फिर से अमेंडमेंट। ये जो पढ़ा ना हमने, ये इसके अंदर भी कुछ चेंजेस हो रहा है। देखो पहले फर्स्ट डे ऑफ, अ, अप्रैल 22 को उन्होंने फर्स्ट डे अप्रैल 23 किया, अब मेरे को लगता है इसको और बढ़ाने वाले हैं।
अरे गजब, अब एक काम करो, अब एक काम करो <laughs> जहां पर आप थर्टी फर्स्ट मई लिखे हो ना, थर्टी फर्स्ट मई जहां पे हमने लिखा था अभी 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 जस्ट अभी अभी, उसको अब थर्टीएथ जून कर दो। ये खेल रहे क्या हमारी जिंदगी के साथ, है? ये खेल रहे क्या हमारी जिंदगी के साथ? अब क्या बोल रहे हैं, इसको फिर से अमेंड करो। और क्या अमेंड करेंगे हमने, क्या अमेंड करना है इसको, तो यहाँ पे लिखा है थर्टीएथ जून कर दो, ठीक है। अब इसके बाद चेंज नहीं कराना, अब एक्सटेंड मत करना प्लीज प्लीज, बस अब मैं और नहीं करना चाहता एक्सटेंड। देखते हैं और एक्सटेंशन है क्या, हे भगवान, और नहीं है ना, नहीं अभी तक तो नहीं है, देखते आगे, देखते आगे देखते हैं। फिर आता है, देखिए ना आपने कैसे अमेंडमेंट आया, मार्च से उसने मई करवाया, मई से जून करवाया, तो ये सिर्फ मार्च का मई, ये मार्च का मई कर रहा है, ठीक है, और ये अमेंडमेंट मई का जून कर दे रही है, that's it, इसके अलावा कुछ नहीं। हाँ एक चीज और है इसमें, after the proviso following proviso shall be inserted, provided for that for the financial year 2021-22 CSR 2 shall be filed separately on or before 31st March 23 after filing AOC, ठीक है, as the case may be। ठीक है, 21-22 के लिए उन्होंने अलग कर दिया, 2021 के लिए अलग करा है, 20, ये 2021 का था, ये 21-22 ये अलग है, ये एडिशन है, ये अमेंडमेंट है, ये आपको करना है, अपने बुक में लिखना है। जहां पर आपने ये लिखा है, जहां पर आपने ये अमेंडमेंट लिखी थी ना, हाँ, जहां पर आपने ये अमेंडमेंट लिखी थी अपने बुक में, वहीं पर उसी में अब आके एक और अमेंडमेंट लिखना है। ये तो 2021 के लिए थी, ये अमेंडमेंट 21-22 के लिए ये वाली अमेंडमेंट आपको लिखना है कि अगर फाइनेंशियल ईयर 21-22 का आपको सी एस आर टू जो फॉर्म है वो अलग से फिल करना है 31 मार्च 23 तक। सर यानी अगर मैं 2021 का फाइल कर रहा हूं तो पहले मार्च था, फिर मई हुआ, फिर जून हो गया, लेकिन मैं अगर 21-22 की बात करूं तो वो अभी भी मार्च ही है, हम हर साल एक्सटेंशन नहीं देंगे आपको, तो अभी वो मार्च ही है। Okay, next the companies rules. तो ये जो एक्सेसिबल इंडिया छोटे छोटे चेंजेस है, ठीक है, ये छोटे छोटे चेंजेस है, मैं आपको ये बता देता हूँ, छोटे छोटे चेंजेस है बट अच्छे चेंजेस है, ज़्यादा कोई बहुत ज़्यादा इसमें चेंजेस नहीं आता इसके वजह से, लेकिन आता है तो मैं आपको बता देता हूँ क्योंकि आपके बुक में है। अ, आपको मैंने कहा था कि अगर आप चाहो तो आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स को इलेक्ट्रॉनिकली मेंटेन कर सकते हो, राइट और रॉन्ग बोला था कि नहीं?
बोला था। लेकिन हमने कहा था कि अगर आप बुक्स ऑफ अकाउंट्स मेंटेन कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉनिक फॉर्म में तो आपको ये सारे रूल्स फॉलो करने हैं। अब उसमें यहाँ पे लिखा था रिमेन्स एक्सेसिबल इन इंडिया, दिख रहा है, पेज नंबर बता देता हूँ आपको 9.5। ये जो एक्सेसिबल इन इंडिया है ना, उसके आगे एट ऑल टाइम्स ऐड कर दो, बस एट ऑल टाइम्स। ऐसा नहीं कि एक्सेसिबल इन हो रहा होगा ना, कोई कंपनी होंगी वो बोल रही होंगी है तो सही एक्सेसिबल इन इंडिया, आओ मार्च में देख के जाओ। हमको वैसा नहीं चाहिए मार्च में देख के जाओ, हमको यहाँ पर चाहिए अमेंडमेंट एट ऑल टाइम्स। बस यहाँ पे ये दो चार वर्ड ऐड कर दो, ठीक है। इसके बाद in sub rule 5 periodic basis the words daily basis shall be substituted. अब यहां पर इसके आगे सब रूल 5 यहाँ पे the backup of the account, ये जो पीरियोडिक बेसिस है ना इसको अमेंड कर दो और यहाँ लिख दो डेली बेसिस। अब आपका जो बैकअप है वो डेली आना चाहिए, हमको डेली बैकअप चाहिए, तो पीरियोडिक बेसिस को आप कट करके अमेंड कर सकते हो डेली बेसिस। अब हमको आपका डेली बेसिस पे बैकअप चाहिए, पीरियोडिक नहीं, डेली बेसिस पे आप अपने बैकअप लेंगे और इंडिया में ऑल टाइम एक्सेसिबल रखेंगे। नेक्स्ट सब रूल 6 में डी के बाद एक नया क्लॉज ई ऐड कर देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप लास्ट में एक नीचे एक और पॉइंट नंबर 7 ऐड कर देना, ठीक है। क्या ऐड करेंगे, सॉरी सॉरी सब रूल 6 में पॉइंट डी के बाद ई बोला है ना, हाँ हाँ, तो वो सॉरी 7 नहीं ऐड होगा, यहाँ पे ई ऐड होगा, 7 ऐड नहीं होगा। मैं इसको मिटा देता हूँ वरना कंफ्यूजन रह जाएगा आप लोग को, ठीक है। पॉइंट नंबर ई ऐड हो रहा है यहाँ पे, क्या हो रहा है पॉइंट नंबर ई में ऐड, पॉइंट नंबर ई में ऐड हो रहा है where the service provider is located outside India, the name and address of the person in control of the books of account and other books and papers in India आपको देना पड़ेगा। तो ये एक पॉइंट आप ऐड कर रहे हो कि अगर आपका सर्विस प्रोवाइडर बाहर कहीं सिचुएटेड है, आउट ऑफ इंडिया सिचुएटेड है, तो हमको एक ऐसे पर्सन का नेम और एड्रेस दो जो बंदा इंडिया में बैठा है और जो आपका बुक्स ऑफ अकाउंट मेंटेन कर रहा है। हमें फॉरेनर्स पे भरोसा नहीं है, हमें हमें चाहिए कि आपके पूरे बुक्स ऑफ अकाउंट इंडिया में भी कोई बंदा कंट्रोल कर रहा है और हमको उसका नंबर दे दो, हमको उससे बात करनी है तो हम उससे बात कर लेंगे, ठीक है। तो एक पॉइंट नंबर ई यहाँ पे ऐड हो जाएगा, ठीक है। आपको जगह बता दी मैंने कहाँ पर, ये यहाँ पर पॉइंट नंबर ई AMENDMENT ऐड हो जा रहा है। चलो फिर इसके बाद है the central government has amended CSR, फिर से in the company CSR rules 2014 in rule 3 in sub rule 1 after the proviso following proviso shall be inserted.
ठीक है, मैं आपको ले आकर बता देता हूँ पेज नंबर 9.35 पे। हम्म, ये आ गए। अब यहाँ पे in the company's corporate social responsibility 114, in rule 3, in sub rule 1, in rule 3 sub rule 1, rule 3, एक मिनट, ये है रूल 3, ठीक है, और ये उसका सब रूल 1, ठीक है, सब रूल 1। इसने बोला है after the proviso the following proviso shall be inserted, यानी कि ये जो प्रोवाइडेड that है इसके बाद एक नया प्रोवाइडेड that add करना है, तो यहां पर अमेंडमेंट आएगा, यहां पे आएगा प्रोवाइडेड that या प्रोवाइडेड फर्दर that ऐसा आएगा, और आप यहां पर ये ऐड कर दोगे जो यहां पे लिखा है प्रोवाइडेड फर्दर that. जब नया प्रोविजो ऐड होता है, मतलब एक और प्रोविजो जब होता है, ऑलरेडी एक प्रोविजो है, उसके आगे अगर आप एक और प्रोविजो लिख रहे हैं तो वहां पे प्रोवाइडेड फर्दर लिखते हैं हम लोग, ठीक है। तो यहां पर आप लिखेंगे प्रोवाइडेड, यहाँ पेज लगा देना आप फर्दर that, और अब यहाँ पे वो पेज आप लगा देंगे, उस पेज पे आप ये पूरा सब कुछ लिख देंगे। क्या ये provided further that a company having an amount in its unspent CSR account as per subsection 6 of section 135 shall constitute a CSR committee and comply with the provision contained in subsection 2 to 6 of the said act. तो भाई अगर आपके पास CSR का अनस्पेंड अमाउंट है तो भले ही आप वो थ्रेशोल्ड के नीचे चले गए होंगे तो भी आपको सीएसआर कमेटी रखना पड़ेगा जब तक ये अमाउंट खर्च नहीं हो जाता, उसके बाद भले आप आ, उसको बंद कर दो, लेकिन जब तक आपके पास सीएसआर का अनस्पेंड अमाउंट है आप सीएसआर कमेटी रखेंगे। CSR committee will be there till the unspent amount is spent, इतना बस याद रख लेना। Sub rule 2 shall be omitted. तो एक्सक्लूजन ऑफ कंपनीज ये जो है पेज नंबर 9.36 पे पूरा का पूरा चला जाएगा, 9.36 पे एक्सक्लूजन ऑफ कंपनीज, हाँ ये वाला कट कर देना इसको। ये काम मतलब बड़ा तुमको पसंद आता होगा। 9.36 पे एक्सक्लूजन ऑफ कंपनीज दिख रहा है, कहाँ से कहाँ तक काटना है आपको, यहाँ पे पूरा लिखा है, पूरा काट देना है आपको। एक्सक्लूजन से 135 तक जो मैंने काटा है ना, एक्सक्लूजन से ये 135 तक इतना पूरा कट कर देना है आपको, नहीं पढ़ना है।
अब ये एप्लीकेबल नहीं है, ओमिट हो गया ये। पहले था ना कि every company which ceases to be a company covered under subsection 1, uh, for a, uh, you know for 3 consecutive financial year, तो उनको सीएसआर कमिटी बनाने की जरूरत नहीं है, प्रोविजन फॉलो करने की जरूरत नहीं है। अब ये हट गया है, अब ऐसा कुछ नहीं है। अब आपको एक बार सीएसआर पे आ गए तो आ गए, अब आपको बनाते ही रहना पड़ेगा। ओके, ओमिट हो गया। फिर रूल 4 की बात करते हैं। रूल 4 का आया है पेज नंबर 9.42 पे। हम्म, ये है रूल 4 सीएसआर इंप्लीमेंटेशन। इसमें क्या करना है, the board shall ensure that, तो 1 का ए बी सी डी जो पॉइंट है, 1 का ए बी सी डी जो पॉइंट है, हाँ ये और यहाँ से यहाँ तक, इसको क्या करना है, तो इसका बोल रहा है the following sub rule shall be substituted. Okay, तो इसको काटना है आपको और इसकी जगह ये पूरा अमेंड हो गया है। अब यहाँ पे न्यू सब रूल 4 आया है। ये जो आप देख रहे हैं ना रूल 4, ये रूल 4 का सब रूल 1 नया आया है, ये नया वाला आपको लिखना है। मतलब आपका कंटेंट कम नहीं हुआ, आप बस वो काट के ये लिख रहे हो, ठीक है। The board shall ensure that CSR activities are undertaken by the company itself or through a company established under section 8 of the Act, यानी कि section 8 company, or a registered public trust or registered society exempted under subclause 4, 5, 6 and 6A of clause 23C of section 10 of registered under section 12A of, and approved under 80G of Income Tax Act 1961, established by the company either singly or along with any other company. तो ये थोड़ा स्ट्रिक्ट कर दिया है, पहले ये इतना नहीं बोला गया था। आप देखो यहाँ पर सिर्फ इतना बोला था कि सेक्शन 8 के अंदर रजिस्टर्ड पब्लिक ट्रस्ट या सोसाइटी बोला था अंडर 12A और 80G ऑफ इनकम टैक्स, लेकिन अब उसमें उन्होंने ये भी बोल दिया है कि, uh, exempted under sub clauses 4, 5, 6 and 6A of 23C of section 10। ठीक है, इनका भी हमको चाहिए और, और थोड़ा स्ट्रिक्ट कर दिया और कुछ नहीं। A company established under section 8 of the Act or registered trust or registered society established by central government, ठीक है, entity established under Act of Parliament or state legislature, and a company established under section 8 of the Act or registered public trust or society exempted under, uh, section 10 23C का 4, 5, 6 and 6A or registered under 12A or 80G of the Com-, Income Tax Act and having an established track record of last 3 years under similar activities.
थोड़ा सा चीजों को स्ट्रिक्ट किया और कुछ नहीं। For the purpose of clause C, the term entity shall be statutory body constituted under the Act of Parliament or state legislature undertaking activities undertaken in Schedule 7A. Rule 8, in Rule 8, in sub rule 3, 9.44. Rule 8, sub rule 3, क्या करना है इसमें? इसका जो सी पॉइंट है उसमें 5% को 2% करना है। <clears throat> 3 A B C expenditure towards CSR for that financial which shall not exceed, ये जो 5% है यहाँ पर अमेंडमेंट लाके इसको 2% करना है, और for the whichever is less को which ever is higher करना है, इसको which ever is higher करना है। ये भी अमेंडमेंट है। अब इसको समझ लेते हैं। बोलता है a company undertaking impact assessment, ये नया आया था कि इंपैक्ट असेसमेंट मैंने आपको पढ़ाया था क्लास में, पहले बता देता हूँ इंपैक्ट असेसमेंट क्या है। सिर्फ सीएसआर एक्टिविटी करते जाओ करते जाओ करते जाओ, उससे हमें कैसे समझ में आएगा कि हमारे एक्टिविटी से रियल लाइफ में वर्ल्ड में क्या असर पड़ रहा है। तो फिर हम लेके, लेके आए थे इंपैक्ट असेसमेंट। अब ये इंपैक्ट असेसमेंट एक्सपेंडिचर कितना हो सकता है, तो उन्होंने कहा था कि 5% से ऊपर नहीं होना चाहिए। अब हमने उसको रिड्यूस कर दिया, हमको पता चला कि इतना नहीं लगता पैसा, ये 2% भी काफी है। तो हमने बोला कि इंपैक्ट असेसमेंट आपके 2% के अंदर अंदर हो जाना चाहिए टोटल सीएसआर एक्सपेंडिचर का, और 50 लाख रुपीस मैक्स। अब यहाँ पर उन्होंने पहले which ever is lower बोला था ना, अब which ever is higher बोला है। अब अगर आपकी कंपनी का इंपैक्ट असेसमेंट, ये फॉर एग्जांपल आपका टर्न, अ, अ, सीएसआर एक्सपेंडिचर 1 करोड़ है, तो आइदर आप 1 करोड़ का 2% निकालेंगे या 50 lakh rupees whichever is higher, आप उतना इंपैक्ट असेसमेंट पे खर्चा कर सकते हो। बेर मैं अगर आपको हिंदी में समझाऊं तो मिनिमम 50 लाख रुपए खर्चा कर किया जा सकता है इंपैक्ट असेसमेंट पे, मिनिमम 50 लाख रुपए किया जा सकता है। और सर मैक्सिमम कितना किया जा सकता है? मैक्सिमम कितना किया जा सकता है? तो maximum 2% of the CSR expenditure तक आप कर सकते हो। अगर आपका 1000 करोड़ का सीएसआर एक्सपेंडिचर है तो 1000 करोड़ का 2% निकालो, उतना तक आप इंपैक्ट असेसमेंट में पैसा लगा सकते हो। तो बेसिकली अब 50 लाख अब मिनिमम हो गया कि 50 लाख तो कोई भी लगा सकता है, कोई भी सी, भले फिर वो 2% नहीं 5% जा रहा हो, 10% जा रहा हो, 20% जा रहा हो, it does not matter, because यहाँ पे लिखा है which ever is higher. तो आपको अब इंपैक्ट असेसमेंट करने के लिए ज्यादा पैसे मिल गए शॉर्ट, अ, छोटे कंपनीज को, ठीक है।
फिर that is it, इतने ही हमारे अमेंडमेंट थे। So that was it guys and girls. I hope कि आप लोगों को अमेंडमेंट समझ में आए हो। जिन बच्चों ने, अ, मतलब मेरे बुक से पढ़ा हुआ है उन लोगों के लिए मैं अलग से इसके लिए वीडियो या एक अलग से एक आपको मैं बता दूंगा पेज नंबर्स, आप उसमें अमेंडमेंट कर सकते हो, बट आपको मोटा मोटी समझ में आ जाएगा अमेंडमेंट कैसे करना है। So that is it guys and girls, thank you so much for watching this video. And, uh, amendments है, कुछ कुछ है, छोटे छोटे अमेंडमेंट्स है इसमें। अगर इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट की आप मुझे बात करें तो स्मॉल कंपनी का जो पहला सबसे प्रिलिमिनरी वाला था वो बहुत इंपॉर्टेंट मेरे को लगा, क्योंकि उसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन बन सकते हैं। दूसरा मेरे को लगा कि ये वाला भी जो नाम चेंज वाला है ये भी एक अच्छा अमेंडमेंट है, ठीक है। ये वाला अमेंडमेंट मेरे को अच्छा लगा, बॉर्डरिंग नेशंस का प्रोस्पेक्टस अलॉटमेंट ऑफ सिक्योरिटी वाला, ठीक है। इसके बाद, इसके बाद अगर आप देखेंगे तो यस, मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन का ये वाला भी अच्छा था। एंड अकाउंट्स ऑफ कंपनीज में सीएसआर वाले तो इतने कोई इंपॉर्टेंट रखते नहीं, लेकिन सीएसआर में एक तो ये वाला अमेंडमेंट देख लेना, because ये अमेंडमेंट ही दो बार खुद अमेंड हुई है, एक तो ये देख लेना। और दूसरा मेरे को ना एक इंपॉर्टेंट लगा था, वो मैं आपको बताता हूँ जो मेरे को अति इंपॉर्टेंट लगा। ये जो बुक्स ऑफ अकाउंट्स के लिए छोटे मोटे चेंजेस है, daily basis at all times, ये छोटे मोटे चेंजेस प्लीज याद रख लेना, इसको कोई बहुत बड़ा इंपॉर्टेंस अलग से देने की जरूरत नहीं, बट याद रख लेना। हाँ, ये वाला सबसे इंपॉर्टेंट, इसको स्टार मार्क कर लो because इसके ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। एक इसको स्टार मार्क कर दो, स्टार, ठीक है, ये और ये, ठीक है। कहाँ गया दूसरा, रुको एक और इंपॉर्टेंट वाला है। हाँ, ये दोनों पॉइंट्स एक्चुअली ये सबसे इंपॉर्टेंट VIMP, क्योंकि ये एक्सक्लूजन है ना, ये सबसे बड़ा रूल था एक्चुअली। अब, अब उनके, उन्होंने वो वे ही खत्म कर दिया। एक बार आप सीएसआर में अंदर आ गए, अब आपको हमेशा सीएसआर कमेटी बनाते बैठना पड़ेगा, अब आप उससे बाहर कभी जा ही नहीं सकते, वैसी वाली बात हो जाएगी। खैर ये लॉ उनको लाना चाहिए वापस, है ना, कैसे इसको ओमिट कर दिया। एनीवेज ये इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट्स थे, आप उसको चेकआउट कर लेंगे। That is it. अमेंडमेंट देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद और आपका दिन शुभ हो। मैं आपको जल्दी से ले चलता हूँ हमारे वेबसाइट पर। अगर अभी तक आप लोगों ने Unacademy डॉट कॉम को नहीं देखा है तो देखो, यहाँ पर आओ, यहाँ पर आप चाहे तो डायरेक्ट CA इंटरमीडिएट भी सिलेक्ट कर सकते हो, लॉगिन करके आप अंदर एंटर कर लोगे, या आप यहाँ पे स्टार्ट लर्निंग पे भी जा सकते हो, ठीक है। यहाँ पे आइए, यहाँ पे आने के बाद सीए में जाइए, सीए इंटर में जाइए, और यहाँ पर आप गेट सब्सक्रिप्शन पे क्लिक कर सकते हो। प्लस में access to India curated classes, practice question, best educators in live classes, structure courses, live test and quizzes आपको मिलेंगे। आइकॉनिक लेंगे तो additionally mentorship, printed study material, doubt solving sessions भी आपको एडिशनल मिलेंगे। अपना मनपसंद प्लान सिलेक्ट करिए, अपना मनपसंद टेनर सिलेक्ट करिए, जो भी आपका मनपसंद टेनर है। और यहाँ पर आकर आप C A A D A R S H, C A A D A R S apply करिए, आपको देखेंगे कि मैक्सिमम पॉसिबल डिस्काउंट आपको यहाँ मिल जाएगा। प्रोसीड टू पे करिए और नो कॉस्ट ई एम आई का भी ऑप्शन है, बहुत सारे बेनिफिट्स है क्लब, और आप उसको देख सकते हैं। That is it. CA ADARSH code इस्तेमाल करके मुझे सपोर्ट करिए। Thank you so much for watching this amendment video and please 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 share your love in the comment section, like करना वीडियो को और शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत, बाय बाय।